शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें लिए सब्सक्राइब के लिए से थाइकन cevा deflect there हुआ वूआाइब के लिए सर्ण niveau कि अब कि कि आप कि आप हैं आप है आप कि रह बाद हैं ख़िफा है देड है। उसको पकड़ने के लिए पुलिस बड़े जोर शोर से लगी हुई है सुना उसके बारे में खबर देने वाले को कुछ इनांग भी मिलेगा हाँ अगर उसके बारे पुलिस को कोई खबर क्यों करेगा कानून और पुलिस भले उसे कूँ निमानती हो मगर हमारे और तुम्हारे लिए उसे नेका मी क्या है ना विल्कुल उसने दिन को मारा है वो गुंड़े ही तो थे अरे कुछ नहीं हुआ अब तक यह लोगों को मारने के बाद भी वो अब तक पकड़ा गया शर्मा जी मैं तो कहता हूँ सीएम साब को इस काम के लिए स्पेशल फोर्स मंगानी पड़ेगी अरे वो तो बहुत ही शातिर और चालाख है उसने एक एक करके चार लोगों की जान ले ली है फिर भी पुलिस उसे छू नहीं सकी यह क्या है यह क्या है मैं तुम लोगों से ऐसी कोई बात नहीं सुनना चाह क्या सब जाना चाते हो तुम मुझे वो आदमी जिसे पुलिस किलर के नाम से चार्शीट कर चुकी है जिसे तीन-तीन कतल करके पूरे शहर में दहशेत पहला रखी है वो मुझे ता केस लेडर की बात कर रहा है तीन नहीं चार-चार खुन की है मैंने लगता है आश्याम का अकबार आपने पढ़ा नहीं पुलिस में मेरे नाम के साथ खुनी जोड़ दिया है मगर मैं खुनी तब ही माना जाऊँगा जब अदालत मुझे खुनी करार देगी और खुराना साहब आप जैसे काबल वकील के लिए मुझ जैसे लोगों को अदालत से बचाना चुटकियों का खेल है मिस्टर विशाल अगनोतर मैं आदालत में इंसाफ के लिए लड़ता हूँ तुम जैसे खुनीयों के बेरोवी करने के लिए तालिब नहीं लिया है मैंने हला जो भी रहो खुन किया है तुमने गुना हुआ है तुमसे कोई गुना नहीं हुआ मुझसे मुझसे चो हुआ उसे खुना मत बोलिये क्योंकि वह ज़रूरी था इस शहर के लिए इस शहर के स्कुन के लिए उन चार लोगों की पहचान मिटाकर मैंने एक नेक काम किया मिस्टर गुराना और इसके लिए मैं जेल की सलाकों के पीछे अपनी जिन्दगी नहीं गुजाना चाहता नहीं पुलीस से भागते हुए चीरा चाहता हूँ क्योंकि मैंने कोई गुना नहीं किया है और आप, आपके बारे में सब जानता हूँ मैं कितने गुनगारं को छुड़ाया आपने और उनको छुड़ाने के लिए कितनी कीमत लिया आपने सब जानता हूँ अब खुद को नंगा करने में ज्यादा वक्त बंतलो कुराना साफ साफ बताओ के क्या रखम चाहिए पांच करोड, दस करोड, हाँ शराब क्योंगे बाई शराब नहीं पीता मिस्टर विशाल, तुमने अपने केस के लिए जो कीमत लगाई है उससे मुझे इतराज नहीं है मगर एक बात मैं भी जानना चाहता हूँ जिस आदमी के पिछे पुलिस लगी है, जो पनाहा के लिए शहर का एक कोणा तलाश रहा है, वो दस करोड का इंतजाम कहां से कर पाएगा पुराना साहब, अगर मैं बदनाम हुआ हूँ तो थोड़ा सा नाम भी कमाया है, तैसे आपको मिल जाएंगे ठीक है, तुम अमपा कमिट्मेंट पूरा करो और पुलिस को सरेंडर करो विस्तृत समाचार इस प्रकार है, एक अपराधी विशाल अग्नियोत्री और पुलिस के बीच चल रही आँख में चॉली, आज समाप्त हो गई विशाल अग्नियोत्री ने आज पुलिस के सामने आत्म समर्पन कर दिया, इस सप्राधी को चार बड़ी हस्तियों के कतल के मामले में चार्च शीट किया गया था और पुलिस इसकी तलाश में थी मिस्टर खुराना, विशाल तो पुलिस के आगे सरेंडर करने का क्या यही मतलब है कि उसने ही खुन किये है आप बहुत समय रहे है, विशाल के सरेंडर करने के पिछे यह है को फिलाहल की परिशानी उससे बचता जाता है सर, आप अब तक अपने कारियर में कोई केस हारे दे, इस केस में तो पुलिस के फाइन में नाम चड़ना, इसका पत्र यह नहीं कि वो खुन ही हो जाता है, इसका फैसा आदालत करगी, आप इंतजार कि यह सच्चा ही सामने आ जाएगी आपको विशाल में तुम्हारे केस को दाखिला तो मिल गया है, साथ तारिख मिली है, पहली सुनवाई की, मेरे ख्याल से यह मामला चार तारिखों तक खिचेगा, मैंने तुम्हारे क्राइम ब्राइन शिफ्ट करवाने के ओर्डर्स कैंसल करवा दिये हैं, अब तुम यही तुम यहां कुछ अफिसर्स हैं मेरे पैचाल के, वो तुम्हारा खास क्यार रखेंगे, बस अब तुम यहां कुछ गड़ बर्बत करना, तैश मैं अगर तुम्हारा खुट पे गाबू तो रहता नि, और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी चार्श शिक में कोई नई बात च मैं यहां कोई गलती नहीं करूंगा, मैं भी नहीं चाहता कि मेरी चार्श शीट में कोई छोटी-मोटी बात चुड़े, आप मुझे लेकर ऐसे ही परिशान है, हाँ विशाब, मेरे करियर का है परिदा किस है, जिसे लेकर मैं वाकई परिशान हूं, जिन्दगे में कभी श आपकी काबलियत पर आपसे स्यादा मुझे भरोसा है, ये केस आप ही जीतेंगे, येकीन कीजिए, इस केस के बाद, कानून के इतिहास में, आपका नाम याद रखा जाएगा भाई खुराना साथ ने तो कमाली कर दिया, इसली तरीकों में क्या पुलिस की धचिया उड़ाए ये उन्होंने? घुराना साथ देजा वाकिल कभी को एक रिशा सता है क्या आग sí ज़्वात्ति बेगा कि बीशान! कि अग्योटरी के लिए जितने भी सबूत मैंने जोटाये है पिछली तीन तारिखों मिस्टर खुराना मेरी हर विटनेस हर एविडेंस का तोड निकालते आए हैं मिलोड मिस्टर खुराना अपनी काबलियत के दम पर जूट को सच्चाई के लिबास पेनाने में कामियाब हो चुके हैं लेकिन मेरा प्रियास अभी जारी है कि अदालत कहीं कोई गलत फैसल ना सु रहे हैं यहां अदालत में यह कारवाई चल रही है कि विशाल अगनीहुत्र का इन चार कत्लों से तालुक है या नहीं और मेरे काबिल दोस्त वजा इस मुद्दे पर बात करने के इस देश के भविश्य के बार में चिंता कर रहे हैं मैं इनके बरेशानी समझ सकता हूँ पिछली तारिखों में विशाल अगनीहुत्र के खिलास कोई सबूत या गवाज उटाने में यह लाकाम रहे हैं और आज की तारिख में भी अदालत के सामने कुछ कहने या रखने के लिए इनके पास कुछ भी नहीं बचा है मैं पिछली तारिख के उस मुद्दे को दुबारा उठाना चाहता हूँ मिलाड साथ नौंबर के ही रात एक बुढ़ी आवरत अपने बच्चे के साथ चेंबूर नाके बे एक रिक्षावाले से ठकनाती है वहाँ मवजूद विशाल अग्री होतने के नजर उस हाथ से परपड़ती है वो भाग कर उस रिक्षावाले को पकड़ता है और उस बुढ़ी आवरत और बच्चे को लेकर मॉंबे उस्पिल पहुशता है वहाँ के डूटी ओफिसर डॉक्टर परडेल अपने नजदी की पोलिस टेशन शांती नगर को इस केस के बारे में इन्फॉर्म कर देते हैं उसके बाद इंस्पेक्टर शर्मा और हवालदार मातरी अपनी कारवाई पूरी कर देते हैं इस कारवाई के दवरान विशाल को करिब देड़ दो घंटे तक वहाँ हस्पिटल में बिठाया गया है मिलोड इस सच को साबित करने के लिए मैं आपके सामने कुछ सबूत और गाह पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ मिलोड ये पूरी तर साबित हो चुका है कि मेरे मुख्किल का इन मेंसे किसी भी एक कत्र में कहीं कोई हाथ नहीं है अब ये सवाल उटता है ये बेकसुद नौजवान अपने सर पर चार चार खून के इल्जाम लेकर इस अदालत में क्यों खड़ा है मिलोड ये नौजवान पुलिस की जादी दुश्मन का शिकार हुआ है कुछ हर से पहले नादा चोप पुलिस सेशन में इस नए पुलिस की ज्यादती के खिलाफ आवाज हुटाई थी वहाँ उसकी पुलिस के साथ हाता पाई भी हुई थी जिसके लिए इसने चार राते पुलिस नाकप में गाड़ी तब से ये नौजवान पुलिस के नजरों में चड़ गया था फिर पुलिस ने अपने नाकामी को चुपाने और अपना सिक्का जवाने के लिए इन कत्लों के साथ इस विशाल का नाम जोड़ दिया था बस में लोड़ मैं चाहता हूँ इस नव जवान के साथ और ज्यात्ते ने की जाया अदालत अपना फैसला सुना कर इसे बाईज़द बरी करें अदालत में इस मामले की अब तक हुई कारेवाई पर गौर करने के बाद एक बात साफ हो जाती है कि पुलिस के पास ऐसा कोई ठोस सुबूत या गवाह नहीं है जिसके आधार पर मुल्जिम विशाल अगनिहुत्री को कातिल माना जाए वकिली सफाई की दलिले और विशाल के बचाओं में रखे गए सारे सुबूत भी यही साबित कर रहे हैं ले हजा यह डालत विशाल अगनिहुत्री को बाहिजट्tor विशाल अगनिहुत्री प्राइअ कर बcarbon है इस प्रहीरल आप अरदा इसे सब्सुन अभी मातरे इसे 부탁र करेंगे हुछता इसे लगुडिने या हो माता हुचती धुडिने यह अदालब की तोहीन है इस इस वर देशाप पॉर्ट फोर्दी जेने आई से सब इस फोर्दी जेने आप नहीं भागूगा यहां से नहीं भागूगा यहां से भागूगा नहीं मैजस्टर जेवन डोग्रा साहब चक्दीश कुराना की लाश बढ़ी है यहां पर मार दिया इसे मैंने और आप आप यह कुर्सी छोड़ दो आपको इस कुर्सी पबैटने का कोई हग नहीं अब बचा लिया आज मैंने आपको एक गलत फ़सला सुनाने जा रहे थे आप और यह यह चक्दीश कुराना इसने इस अदालत में यह थावत कर दिया कि मैंने कोई कतल नहीं किया बेकसूर हूँ मैं नहीं मैंने एक नहीं चार चार खुन किया मैंने और यह बात यह बात यह भी जानता था अरे अदालत में आने से पहले इसने सब कुछ जान लिया था मुझसे इसे बालूम था कि मैंने किसे कब कहा और किस हाल में मारा है इसने मुझसे पूछा था कि गोली मैंने कितनी दूरी से चलाई थी और वो गोली सीने में लगी थी है सर में जिसका गला दबा कर मैंने मारा था उसके मुझे से खुड निकला था या नहीं उसकी आगे खुली थी या बंद ये सब सब ये जानता था कोच समझ में आ रहा है मैजेस्टर जेवन डोकरा साहिब कोच समझ में आ रहा है तस क्रोर पे लिए थे इसने मुझे बचाने के लिए चक्तिश कुराना कानून का हिमायत ही नहीं कानून के बजार में अपनी दुकान चलाता था मैंने कानून से बच्चने के लिए नहीं कानून की आखे खोलने के लिए अपना कैसिस के हाथों में दिया था यह अदालत है इक्साफ होता है यहाँपर सच्चाई और जूट की पनक होती है यहाँ पर यही यहाँ पर कुछ नहीं होता सिर्फ वहिश्कार होता है वहिश्कार कानुम का वहिश्कार हर अदालत में जगदीश खुराना जैसे लोग करते हैं वहिश्कार और हर अदालत में उचाई पर इनके जैसा ही एक आदमी बैठा होता है ऐसे ही और पैठे होते हैं यह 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 सब तमाश मिन लोग पूरा तमाशा मजा लेकर देखते हैं इनके लिए अधालत की कारवाई हो यह मदारी का खेल बस मजा आना चाहिए मजा क्यों आरा है ना मजा मजा लो मजा कोच समझ में तमाशा है करना तो इतने बड़े ताम जाम इतनी बड़ी जगा की क्या सवरूरत है अरा बंद करो यह सब कोच जह इसे लोग थे वो सब कोच समझ में अरा मजेशा जैवन डोगरा सायब कोच समझ में तुछ समझ में लोग नाम आरा है अधालत में अपने ही पक्ष के वकील को जान से मार देने की घटना ने सारे शेहर को चौका दिया है कल अधालत की कारवाई के दौरान मुल्जिम विशाल अगनियोत्री ने अपने ही वकील जगदीश खुरान की हत्या कर दी विशाल अगनियोत्री विशाल अगनियोत्री शांत हो जाए देखे आप मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए विशाल खुद किसी से नहीं मिलना चाहता हमें अप अंदर जाने दीजिए हम विशाल से कुछ बात करना चाहते हैं लेकिन विशाल किसी को कुछ नहीं बताना ना ही किसी से मिलना चाहता है आप लोग एक काम कीजिए आप हमें थोड़ी सी मौलत और दे दीजिए हम विशाल से फिर बात करते हैं और देखते हैं कि वो आपसे मिलना चाहता है या नहीं हम विशाल से मिलकर ही देंगे हमोश मने का ना आप में से कोई भी विशाल से नहीं म हर पक्ष पर गौर करने के बाद अपना फैसला सुनाएगी। देखो विशा, तुम क्या चाहते हो, क्या नहीं चाहते हो। बेशक ये तुम्हारी अपनी सोच है, अपना फैसला है। मगर तुम्हारा ये केस अब तुम्हारा जाती मसला नहीं रहा है। इस शहर के हर आदमी की जुमाँ पर तुम्हारा ना है यहां तक की पुलिस डिपार्टमेंट की इमानदारी पर भी सवाल उठख़ा हुआ है मैं जानता हूँ, तुमसे जो हुआ है वो एक तरह से गलत भी नहीं है यह हालात हमारे सिस्टिम नहीं तुम्हारे सामने खड़े कर दिये थे ठीक है तुमने चंद गलत लोगों को मारा है लेकिन विशाल इससे कहीं कोई बड़ा सुधार तो नहीं होने वाला है कुछ और लोग भी है सजा के हगदार जो कुरसियों पर अब भी चिपकर बैठे हुए है विशाल तुम्हारा ये केस कमीडी के सामने खुलने से लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा हमारे डिपार्टमेंट के जिन करप्ट ओफिसर्स ने तुम्हारे खिलाफ बुराईयों का साथ दिया है वो लोग एक्सपोज होने चाहिए उनके बारे में सबको पता लगना चाहिए विशाल सिस्टिम से जुड़ा हर आदमी बुरा नहीं है कुछ अच्छे और इमानदार लोग भी है उन्हीं की कोशिशों का यह नतीजा है कि आज भी आम लोगों का विश्वास हमने पुरी तरह से खोया नहीं है मैं और मेरे कई ओफिसर्स कमिटी के साथ को आपरेट कर रहे हैं और विशाल मैं चाहता हूं कि तुम भी हमारा साथ दो ठीक है कमिटी जो मुझ से पूछने चाहते है झाल झाल, वेज़, वेजय कह वे, बढ़ we out टान को लिए, तब वेज़, SHR घथार लगा! कर दो कर दो कर दो कर दो मिस्टर विशाल अगनी होतरी डीजीपी साब ने आपको हमारी इस कमेटी के बारे में काफी कुछ बता दिया होगा मैं और मेरे साथी कानून और ववस्ता के कई जिम्मेदार महिक्मों के साथ जुड़े रहे हैं हमने कई संगीन अपरादों पर अपने फैसले भी सुनाए है वैसे जर्म के लिए तो कानून का एक ही नजरिया होता है अपराद क्या है और उसके लिए क्या सजा होनी चाहिए लेकिन तुम्हारा ये पहला केस है जिसके लिए कानून को अपने उसूलों से हट कर सोचना पड़ रहा है मिस्टर विशाल तुम्हारे मामले की वो पक्ष यो पुलस ने अदालत के सामने रखे हैं जैसे के तुम्हारी चार्जशीट, तुम्हारे हक में या तुम्हारे खिलाफ मिले सुबूत, कवा, सिर्फ उनी को मदे नजर रखकर इस कमेटी का किसी नतीजे पर पहुँचने का कोई रादा नहीं है ये कमेटी तुम्हारे मामले से जुड़े दूसरे पक्ष को भी देखना चाहती है और हमें यकीन है कि तुम पूरा से योग दोगी मिस्टर कृष्ण मूर्थी आप मिस्टर विशाल, कतल जैसा जुर्म किसी के हाथों भी एक जुनून में होता है और ये गुना हो जाने के बाद पस्ताव होता है मिस्टर खुराना को मारने के बाद ऐसा कुछ आपको भी महसूस हुआ मिस्टर कृष्ण मूर्थी, एक गुनिगार को सजा सुनाने के बाद आपको कैसा महसूस होता है जाहर है मुझे सुकुन मिलता है कि मैंने कानून की हिवाज़त की है और एक अपरादी को सजा सुना कर एक नेक काम किया है You're right, Mr.ject कृष्ण मूर्थी नेक काम करने के बाद सुकुन मिलता है पपश्तावा नहीं होता आई अब्जेक्ट Mr. Chairman मिस्टर विशायल अगनी होतरी को अपने बातचीत करने के ढंक पर कंट्रोल होना चाहिए सच्चाई के एक लवज से तिल मिल आउट है अभी तो मैंने अधैश शुरू ही नहीं किया आज यहां कानून का हर आदमी सच्चाई, इमानदारी और मर्यादा को ताक में रखे जबान पर इन लब्जों को लिए घुम रहा है अगर कानून कहीं कुछ होता तो मेरे नाम के साथ अपरादी नहीं जुड़ता इनसाफ के लिए मैं आतंग के रास्ते पे ना चलता लोग मुझे खुनी ना कहते, कई खुनों के इल्जाम अपने सर पे लिए बैठाओ खुनी बनने के संसकार मुझे घर से नहीं मिले मेरे पिता जी एक स्कूल मास्टर थे पच्चों में अच्छे संसकार डालना उनका पेशा था अपनी तकलीबों को बूलकर दूसरों के लिए जिया करते थे वो मैं देखाता हूँ, देखाता हूँ आप लोगों को ये अर्जिया, ये अर्जिया उन्होंने अपने लिए निली की लोगों की तकलिमों को ले का सरकारि दफ्तरों में भटकते रहते थे थे वो कभी किसी की बेटी की देहिज के लिए, तो कभी किसी गरीब की जिंदिगे के इलाज के लिए पढ़िये आप लोग पढ़िये! कुछ पर यह कुछ है कि अब भक्तों यह रूब मत किया करो दाना डालने वाले पर कोई कुर रहाता है क्या अरे हाँ हाँ जाटताओं कि तुम लोग नाराज हो सोंवार को नहीं आया था पिछले आफ्टे अरे आरांग से कबूतर उड़ रहे हैं देख नहीं रहा है अपना सब काम वरोबा टाइम पे आप यादा गंटा लेट हुए हैं लेकिन गोविंद आ अरे मास्टर जी अपनी स कर आधावादारू का इंतिजाम सुभाँ सुभां-चरा कर आयो हा अरे नहीं मास्टर जी यह तो रात का उतारा है अच्छा चाराद की चडी उतारने के लिए सुओध चड़ाते हो और सुवा की उत्री शाम को चल़ाते हो अगर चड़ाकर ना चाते हो तो साम की दारू का इंतिजाम हो गया ये लो ये मेर साब का लेटर है अब ये टाटा हॉस्पिटल में एडमिट हो जाएगा पिना किसी खर्चे के मास्टर जी आपने जो हमारे लिए इतना कुछ किया है मैंने दो चार दिन भाग दोड़ की न कौन सा आसमान उठा लिया मैंने कुछ नहीं किया मैंने जा जाके चाहे लिया मेरे लिए अच्छी सी पुलीस ने मूर्ती चोरों को पकड़ा मूर्ती बरामत की मंदर के पुजारे को ग्रिफतार किया पिशाल बाप ने पढ़ा ये दे मुझे अखबार ला मेरे पास दे वरना सुबा सुबा इनके हाथ लग गई ना तो सारा दे निसी अखबार के खबरे चलेंगी सुबाच्छे बजए के निकले हुए अभी तक घर नहीं आए इसे कान चुपाऊ मैं यहां नहीं नहीं यहां तो ढून लेंगे हम यह जगे ठीक है हाँ काहा रह जाते हैं आप काहा रह गये थे यह भूल मंदिर में चड़ा देना विशाल गया नहीं बाहर बैथा है चाए पी रहा है मिल गया निकल रहे हो भाई आप आप जी नाश्ता किया हां कर लिया हां जाते जाते बैंक से होते जाना मेरी पास्बुक कलेक्ट कर लेना जी अगली बार अपनी मा से कहना अकबार किसी अच्छी जगा चुपाया करे मूर्थी चोरी तुमने दी क्या नहीं मैंने ढूंड लिया हां लो बेटा घड़ी मंदिर में एक मूर्थी की चोरी अच्छा मामा चलता हूं पुजारी गिरफतार यह रही आपकी चाय आग्या तुम भी अपनी चाय लेकर यहां जाओ ना आओ यहां बैठो थुड़ी दे अब मैं तुम्हारे सामने बैठ कर तुम्हारी दुनियादारी सुनूंगी तो घर का कामकाच कौन करेगा वैसे ब्यात सारा दिन इसी में जाएगा मंदिर पुजारी मूर्थी है ना इतने सारे काम पढ़े हैं मुझ से आशकल वैसे दोड़ दूप नहीं होती अपना बच कांता मेरा नाश्ता लगाया हो में साब वेरी गुड यह क्या है तुम्हारी शादी के लिए में साब मैंने कहा ना मुझे इस तरह से शादी नहीं करनी इतने बड़े बड़े आजमियों की तस्वीर मेरे कदमों पर दाल दी अरे ये तो दोति में ही कुझ क्या अरे बेटी ये तो अमेरिका से डॉक्टर बन के आया है और ये तो आपका पुराना स्टायल है डाडी पहले आप मुझे फोटो दिखाएंगे फिर आप उचसे कहे मैं नए स्टाइल की शादी करूंगी अरे डाड़ी मज़ा तो जाबाए कि कोई मुझे तक्राए में के रूपू मुझी समाले और मैं असकी आखों में देखके कहूं यही तो है वो तू मुझे डुबाएगी अरे कहीं तू ऐसे आतु भाग तू लड़के से मत तक्राना जो तो मुझे करोड़ पती से रोड़ पती बना दे अरे प्यार तो प्यार होता है डाड़ी कोई दिल को जच्चाए ना तो फिर दौलत क्या दुनिया क्या बाई डाड़ी आरे पर तू मेरी बात समझने की तोशिस कर आप खामो खा छोटी बात को इतनी लंबी करके परिशान हो रहे हैं मैं निहा बिटिया को थोड़ा बहुत जानता हूं वो सही वक्त पर सही जगह सही लड़के से टक्राएगी आप लोग प्लांस की बिल्कुल कहर नहीं करते अगर इस बार प्लांस को कुछ हो गया ना मैं किसी को छोड़ूंगी नहीं यही तो सोचा था मैंने टक्राना गिरना फिर समलना फिर एक दुसरे की आँखों में आखे डाल के देखना यही तो है वो आई लव यू यार आई लव यू हॉन हुर को अनुकिज्द ह्परेर होगा जोटिं ह div next जाए आए यूल तो समैला सब्सेया तो चलो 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 हाथ चलो चलोjachाश्ए किंस तपके तो आप नहीं समाल सते तो आप मेरे साथ जाए आज क्या होगे आपो रिके स्टाप में हसे घुट अमा तो अरे किया हो रहात हरा है कम से कम तू सही जगा पे तो टक्राएं चल चल दीचा इंता ता कि कीजिए जब अन्होनी कोई होई दो दिल जब प्यार करें तो रोक सके न कोई आगर दीवाना आवारा इस नाम से तुछ को पकारों में पलकों के साले में रखो या दिल में तुछ को उतारों में दिल को तेरे भाजाएं उस नाम से मुझे को पकार ले तू आखों के सुमहरी गलियों से मुझे अपने गिल में उतार ले तू मेरी तमना मेरा यार है मेरी पहबत मेरा प्यार है कैसे बताओं मुझे को भला में मुझे को तेरा इतजार है वोटों पे मेरे तेरी बात है या या अपना तो जन्नों का साथ है हम एन छोड़ा सारा जमाना हा तुम तेरा हात है वीला आशिक बसकाना इस नाव से तुछ को पकारो में पलकों के साए में रखो या दिल में तुछ को उतारो में मुझे अपने दिल में उतार ले तू झाल जढ उतारो में तुछ को नवड़ा है हाँ, चन्नत से आई कोई हूर है, इश्क में मेरे तु तो जूर है, भूले तुझे ना, एक पल मेरा दिल, इसमें मेरा क्या कसूर है दुनिया तेरे पैरों की धूल है, मेरे चुडे में तेरा फूल है, तेरे लिले जो, मुझको मिलाओ, हर दर्धों मुझको कभूल है यह दूबा जानन दिल जाना, किस नाम से तुझको पुतारू मैं तल को के सारे में रखो या दिल में तुझ को उतारू बर जो दिल को तेरे बाजाए उस लाव से मुझ को पुकार ले तू आखाओं किस नहरी गर्यों से मुझे अपने दिल में उतार ले तू वर्यों से विल में उतार ले उतार ले तू करदे भूँ लगा दया हुआँ कर दो कर दो दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो आइ आर नड़ हो इसा अवसाओ आर दो शर दो कि अवसे नहा है उना दो अबड़ अबड़ी, झादे बाचे बाचे! झादे बाचे! झカल कर दो और खो कर दो कि बाचे! पुलिस के हवाले करना चाहिए पाव बढ़ता हूं चोड़ दिया तो दूसरा की चेम आठालेगा यह था यह थे पुलिस सेशन तु आसा कर तो जा कर शूटर ले कर अरिक्षा ले करा मैं रोक कर रखता हूं आए जाना इसे दिख मैंने रोका इसे अरे जाना कि मैंने रोका इसे क्या करते हो तुम भाई भाशत भारी हाथ है मेरे बीटे का अचाहिए अि जो रुवात मुछ से की थी या किसी और सी और की भीजेब मारी थी पहले आप इस शुरुवात की थी साब मतलब बोनी खराब लोगई अरे तो काम किया करना अस्दूरी कर बरतन म चुरान जो करता है कि सब कुछ भी काम करूंगा तो यह ले जाके डॉक्टर को दिखा देना और सुन रात को ने से पहले गरम दूद में हलदी मिलाकर पी लेना ठीक हो जाएगा अब जाना भाग यहां से आजा ठीक है ठीक है बापजी कहां गया वो वो भाग गया भाग गया अरे मैंने कोशिश की थी पकड़ने की मगर मुझसे ज्यादा ताकतवर था तो मैं मैं क्या करता देखो भई अब शक्का तो कोई इलाज है नहीं अब अगर तुम्हारे दिवाव में बैठ गया है कि मैंने उसे चक्के को भगा दिया उसे छोड़ दिया तो मैं क्या कर सकता हूं मैं तो यह कह रहा था कि अब इस किस्से को खतम करो और चाय पीलो ठेंडी हो रही है इससा तो दवा इलाज के लिए आपने उसे कुछ दिया कि नहीं पचास रुपे अब चाय ठंडी हो गई क्यों रहे आज तो मंदिर आने के लिए आना कानी क्यों कर रहा था मां वो क्या है कि मैं जान चुपकर ऐसे कामों के लिए भी बहान है तेरे पास तुझे पता है एक आधिशी के दिन मैं ये पूजा अर्चना कभी नहीं छोड़ती और वैसे पूजा वरत उप्वास वैं क मेरे लिए कुछ मांगने आता हूं मैं भी तो तेरे लिए आता हूं अच्छा तु मेरे लिए क्या मांगने आता हूं मैं भी तेरे लिए बहु मांगने आता हूं पदमाश बैसे हम दुनों के मनों कामना पूरी कैसे होगी तु तु तुगे चकर वकर चलाता है नहीं मां ब करना था टाइम होगे अब मैं क्या करूं हाँ तुम मुझे दस बज़े फोन करने वाले थे ना ओके बाबा सॉरी चलो कोई बात अब ठीक बज़े मैं तुम्हारा नैशनल रेस्टरांट में इंतजार करूंगी लांच साथ करेंगे ने हां अकाउंस का काफी काम बाकी है और पर कुछ बीडिंग्स भी है और फिर आज कल तुम्हारे डैरी मुझे पर कुछ ज्यादे ही करेंगी नेहा के नाम से नहीं सीमा के नाम से और फिर सीमा की कोई प्रॉब्लम होगी जो सिर्व मैं सॉल्व कर सकता हूं और उसके लिए मुझे चुटी चाहिए होगी समझी येस सब मिस्टर अग्नियोतरी मैं आज कल देख रहा हूं कि नेहा जो है वह बहुत ही खुश न चेहरा देखता हूं फिर अपनी कुंडली देखता हूं शनी की महादशा जो बाकी है यह सब उसी का प्रताब है मुझे तो लगता है कि उसका और विशाल का चक्कर बहुत ही आगे बढ़ गया है अरे आज कल के लड़के लड़कियों की बात ही छोड़िये और एक हमारा ज कुछ नजर आ रहा है वो विशाल सीटी बचाता हूँ आ रहा है क्या कहा आपने अरे तु तु तेरे कान कुरेदना बनकर नहीं तो बहरा हो जाएगा कुछ कहा आप लोग परिशान लग रहे हैं कोई सीरियस मैटर है नहीं नहीं चलो मैं आप लोगों को खुश कर देता हूं पटेल एंसन से बहुत बड़ा कॉंट्राक मिला है अब हमारे पास गुजरात में चाराओ डिस्ट्रीटिटिस बढ़ गए हैं यह रहे हैं उनके कॉंट्राक मैंने कहा था ना के यह का मैं एक हाथ में कर दूँ हां मैं जाता हूं हर काम यू हो यू रफ्तार बखडी है मैंने रफ्तार बखडी है मैंने रफ्तार बखडी है मैंने रफ्तार बखडी है मैंने रफ्तार है ठीक है अब तुम जा सकते हूं हां जा सकते हूं हां जा सकते ह हां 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 है हालो हां बोल्य हाँ ऎकогए मैंने किसकी मोल रही हूँ सीम दॉर्धाल को बला देगे दॉर को है अच्छा भूर्णा रही है क mural ठेके दूना बोल रही हो विशाल तुमारा फोन जूसाफ किया आरा? तुम्हेरा फोल मिलो हालो हां बोल सीमा हां जरूर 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 बनारस एक्ष्प्रेस ना हाँ पहुंचाओंगा पहुंचाओंगा मैं ओके पाई मैं जरूर जरूरinhos की मेरी का नन्यजुम doitूम हैं अब बनारर्स एक्ष्प्रेस है जाया जाया अब महान है ऐ版 कियो आप पुरुष ही नहीं? महापुरुष हैं थैंक्यू देखा तोपी पहना के चला गया बनारास एक्सप्रेस सवेरे पांच बजे आती है शाम को पांच बजे नहीं बनारास एक्सप्रेस जो आखों से कही जाए आहम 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 सुबापे जो नहीं आए जो आखों से कही जाए वही बात मेरे दिल में छुपी है आहम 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 जवानी में जो लग जाए जो पानी सीन बुझताए आहम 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 जवानी में जो लग जाए जो पानी सीन बुझताए तैही आग मेरे दिल मेल लेकी है आहम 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 आहमा हम आहम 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 आहम, आहम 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 काहीं चैन होना तो आराम है तुझी याद करना मेरा काम है जवाँ है सुपा तो हसी शाम है मेरे भी लबों पे तेरा नाम है यहाँ है वहाँ है न जाने कहा है न यादत चाहत का यारा यह क्या हो गया मैं कहा खो गया मैं मुझे इन अधाओं ने मारा नई क्यास मेरे दिल में दबी है अकिली जवाने जवाने है क्या महबत दिना जिन्दगाने है क्या दिवाना नहीं तो दिवानी है क्या वफाओं के दिल कश कहानी है क्या सुनो जी पहो जी पताया जो मुझखो किसी और को ना बताना लिखा है पढ़ा है दिवानों ने मिलके जवाधर कनों का पसाना वही चाह मेरे दिल में बसी है सुपा पे जो नहीं आए जो आखों सर कही जाए जवानी मेरे ज़ लग जाए जो पानी से नग चुपाए वही अग मेरे दिल में लगी है कि अहां रुको आती हूं मैं आ रही हूं क्या हुआ क्या है अरे बताई ना कुछ बोली हुआ क्या अरे विशाल बेटे क्या हुआ मा क्या हुआ क्या है आपको आप मुझे बताई ना कुछ बोली हुआ अब बेठ जाए अब यहीं बेठ जाए वजे सांफ लादा हां लाती हूं कि अब बबुजी क्या हुआ हां क्या हुआ बबुजी क्या हुआ बबुजी काह कट गए जिस ट्रेन से मैं आ रहा था उसके नीचे आकर काह कट गए बबुजी आभी बस इतनी सी बात के लिए आपने घर को सर पर उठा लिया काह कट गई तो क्या हुआ शेहर में इस तरह के सेकरों हाथ से रोज होते हैं हाँ बाबुजी हुआ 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 है हुआ है लोग बात कर रहे थे ट्रेन भी रुख गई थे एक तो था भी वहां अंधा गुप अंधेरे में जानवर तो क्या इंसान को भी कहां कुछ सूचता है बस अब इस बात को दिमाग से निकाल दो काईतरी मैं जानता हूँ मेरी वज़ा से तुम लोगों को काफी परिशानी होती है अगर मैं क्या करो मैं कोशिश करके भी दूसरे लोगों जैसा क्यों नहीं बन पाता त्रेन में और भी लोग थे कुछ लोगों ने तो उतर कर भी देखा कई किसी के चेरे पर कोई बदलाब नहीं उस वक्त उने देखकर मुझे ऐसा लगा शरीर को टुकड़ों में देखने के बाद भी इंसान का दिल नहीं पसीचता इतना निर्दई हो गया है इंसान कि नवस्ते रान साब बेहाएं और नवस्ते रान साब ये लूग मलाड इस्थ आजादपुर नगर झ्षोपडपटी के रहासी हैं और मैं सच्चिधा सची दानंदगनी होतरी दाहनों करवारी कांधी विली मास्टर जी आपसे पहले भी एक बार मुलाकात हो चुकी है आप एक बस्ती में एक जलसे में कहिए आपके लिए क्या कर सकता हूं राना शाब इनकी बस्ती के बस्ती के नश्षां बंक्रोड बेंगे तो इस बस्तीक है। इंब बेट this नके एपका करा कक्या ह्याइब पच्चीस याद्रिक रुपर जमा करां करें आया हूं जाते हूँ षंडर setti क्या कह रहे था कि कल रात उस शराब खाने के गुंडे ने इनकी बेटी का हाथ पकड़ लिया बेटिया इनकी बेज़त हो रही है और वकालत आप इनकी कर रहे हैं इने क्या साम सूंग गया है राणा साब यो लोग चाहते हैं कि वो शराब खना पहां से हटवा दीजिए उस मांके पर इन लोगों की इसत के साथ जो खिलवार हो रहा है उसे आप बंद करवाई यह बस मास्टर जी ऐसे मौमलों से निफटना शहर की पुलिस का काम है आप अपनी फरयाद पुलिस स्टेशन लेकर जाए पुलिस स्टेशन में कोई सुनवाई नहीं होगी एक रिपोर् के तब खाना गोपाल अन्ना का है और गोपाल अन्ना की सब पर आपका हाथ है उचा मत बोल्ये मास्टर जी और कि जस्पाल राना की ट्योरी है इस ट्योरी के पास से गुजरने वालों की धड़खने कुछ पल के लिए शांथ हो जाती है रहते आप गांधी विली में हैं और समस्या मलाड के लोगों की लेकर आए ने नहें क्या आप इनके आपके होसले की तो दाद देनी पड़ेगी ये जानते हुए भी के गुपाल अन्ना मेरा आदमी है आपने उसके खिलाफ बारा आदमी लागर मेरी इडियोडी पर खड़े कर दिये राना साहब आज बारा खड़े हैं कल तोसों खड़े होंगे दोहजार खड़े होंगे अब जात्यों की शिकार लोग घरों में दुबक कर बैठे नहीं रहेंगे इनसाफ के लिए आवाज उठाने का होसला जाग गया उनमें अब होसला जाग गया है या खत्मो गया है जरा मुड़कर देखिए आपके सिपाईयों ने तो मैदान छोड़ दिया इस उमर में इतना जोश अच्छा नहीं मास्टर जी जहर के लोगों की मुश्किले दक्ये की नीचर रखकर सोगे तो नीद नहीं आएगी उड़ापे में भरपूर नीद सोना जहत के लिए अच्छा होता है पंटेशवर जी ये मास्टर के साथ जो लोग आये थे इनके नाम बता करो जी और ये काला चौक वाली जमीन के बारे में अख़बारों में बहुत उल्टा सुल्टा लिखा जा रहा है इन अख़बारों से जुड़े पत्रकारों को मेरे आफिस में बुलाओ मैं उनसे बात करना चाहता हूँ जी और ये सूरत क्या लटकाई हुए हो तुम क्या परेशानी है तुम्हारी मेरी परेशानी ये चिठ्थी है जी धौल पूर्शे आई है जी बड़े भाईया की है अरे पर लिखा गया है इसमें राणा साब बटवारे के समय धाई भी का जमीन हम दोनों भाईयों के हाथ में आई थी जी लेकिन अब बड़े भाईया चाहते ही कि उसे बेच दिया जाए जी अब मेरी तो समझ में नहीं आ रहा है कि मैं इस चिठ्थी का क्या जवाब लिख चास लाक रुपए की वसूली चाहिए इलेक्शन के लिए दो क्रोड रुपया चंदा देने की हामी भरिये मैंने इसके लिए अगर एक दो को निप्टाना भी पड़े तो चुखना मत जाकर और शंकर की कल रहाई है उन्हें भी अपने साथ दगा जो जी राना साब मैंने तुम से कहा था ना कि काम किसी भी आहालत में रुकना नहीं चाहिए धिकता हूं क्या उस चुखानी को पता नहीं कि यह बिल्डिंगे चसपाल राना की बन रही है उस साले चुखानी को उठाकर आज़ात को मेरे फार माउस पर ले गया हो तुम्हारी वकील से बात नहीं हो किया जाये का जी वह जमीन आप ही की है जी लेकिन राना साथ मेरी जो धाईबी की बात है उसका मैं क्या जवाब पूले दो कि आने दो इसे नमस्ति राना साफ हां क्या वाद है राना साफ मेरे पिता जी तीन दिन से गायब है पुलिस में भी रिपोर्ट लिख वाई मगर कोई फाइदा नहीं तुम्हारे पिता जी का नाम क्या है जी जगदीश रस्तोगी काल बदे में हमारी दागीने की दुकान है गुद्वार की रात को मेरे पिता जी दुकान बंद करके घर के लिए निकले मगर घर नहीं पहुँचे और पुलिस स्टेशन में भी हमारी कोई नहीं सुनता अगर आप कमिशनर साब से बात करके क्यों हो वे कामले साब ये क्या हो रहा है इस शेहर में चक्दीश रस्तोगी को तलाशने के लिए क्या कर रहे है तुमारी पुलिस ये मामला मेरी नॉलेज में नहीं है राना साब मेरे खायल से ये केस जोन 3 के किसी आफिसर के पास होगा मैं आज ही फाइल मंगा के देख लेता हूँ आपके फाइल देखने से इनकी तसली नहीं होगी आदमी को तलाशिये जरा सोचिए उस घर की क्या हालत होगी जिसका मालिक तिन दिन से घर नहीं पहुंचा मैं अभी देखता हूँ ओके तुम घर जाओ अब वे सीपी साब खो राना साब प्राबलम काफी बढ़ गई है आप इसके बाप को छोड़ दे तो अच्छा होगा अब तो मीडिया वालों ने भी ये किस्सा उचालना शुरू कर दिया है कल आपको भी प्राबलम हो सकती है राना साब रस्तोगी की लाश मिलने के बाद सब ठंडा हो जाएगा मौत के बाद उसकी खुली आँके देखकर शहर के लोगों के मूँ ख़़़ख बख़़द बंद हो जाएंगे ए राना साब मेरे खाल से इस वक रस्तोगी को मरना आपके लिए रस्तोगी को मरना तो पड़ेगा ही पैसे की बहुत कर्मी हो गई है उसमें वो अपनी चातवालों मेरे खिलाफ सहर भर रहा था पंटेश्वर हाजी नागेश को फोन लगाओ जी रस्तोगी मेरे डैर नहीं चाहता के तू जिन्दा रहे अउस मेरे गता हूँ है लेकिन बैटी आज संडे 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 बांच subscribe और यहनषक लेकर और त्येकिं़ तो यृण थे ओंडे यहां तुषया ज कौमेश है और कि मुझे घलत समझतित रहों तुम्हारी और विशाल की प्रेम कहानी जी सरफतार से बढ़ रही सब जानता हूं मैं लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो मैं मेरी कंपनी के मुलाजिम को अपना दामाद नहीं बनाऊंगा तु कुछ जानती है तु कुछ नहीं जानती है आँ मेरे शाड़ी देख देख कौन तारी थी दो हाती और पांस सो घोड़े हमेशा साथ में चला करते और यह देख यह तेरे दादा रगुपती राओ पटेदारी और रियासर्थ छीन जाने के बाद इनके पास क्या बचा तो हाती और कुछ घोड़े उन्हें सरकस वालों को बेचकर दिन रात की रोठी पानी पर इंतिसाम करना पड़ा और यह देख यह तेरा बाप खड़ा है तेरे सामने कुछ नहीं था मेरे पास जब मैं इस शहर में आया बड़ी महनत की कुली गीरी की दिन रात कुली गीरी की तब मैं कुली से सेड़ बन पाया हूं मैं नहीं चाहता कि कोई चुच्चा सा यह पिरे रहा है यह तो नहीं पहलए मैं तरफ चीस के तो मैं धूर है अदिन आफ यह क्या हो रहा है कि मासुम अबला के साथ इतनी सकी क्यों दिखा रहे ह Southern यह मुझे बहुत पहले करनेना चाहिए था मेरे लाड प्यार ने इसको बिगाड के रख दिया अरे आपके लाड प्यार ने जिसे बिगाडा है वह तो गाड़ी लेकर फॉर हो गई है आपने निहाक बेट्या की जगा'd कांता भाई को कमरे में बन कर दिया है क्या कह रहे हो तुम अरे हाथ कंगन को आर्सी क्या और पड़े लिखे को फार्सी क्या खुदी खोल कर देख लीजिये नहीं कि भारा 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 यह क्या नोट अंगी करिये मेरे साथ मैं तुम्हारा हाथ पकड़ के घषीड के उपर आ रहा हूं तुम बोलने सकती अगो वाया मैं कैसे बोलती है तीन साल में पहली पार मेरा हाथ पकड़ा तुम अधिन साल में पहली बार अरे गिरी बाबू यह तुमको क्या हो रहा है अरे गिरी बाबू नेहा की शादी के साथ साथ आपकी शादी का भी महुरत निकलवा दू बदरी याद रख मैं निया को छोड़ूंगा नहीं अरे आप कुछ नहीं हो सकता है वो दोनों तो नाच र किल यादी काल है किल यह हुदी आपकी ब्रूपको काल is that अरे अरे आपको तुमक पस्सित उसे काल वजाय तबमस्कोर अरे विसें shrug ।ंभालिक हुग तक्रिक है तक्रिक हो सुमकोर driving मस्ती चाहे हले हले तूने अपने दीवाने पर ऐसा जादू डाला होश गवा के मस्ती में जूमे तेरा मतवाला तुने अपने दीवाने पर ऐसा जादू डाला होश गवा के मस्ती में जूमे तेरा मतवाला मैंने भी तो अपने आपको तिरा साल समाला देखा जा कि जो कोटों देखिया पिस जोबने का जाला पाते प्यार भरी सौगात जियरा ठक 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 बोले उस या माल दूखी वात जियरा ठक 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 बोले मैं जो आखे बंद करूँ मेरे सपनों में को आए सपनों में आके मुझे बो कैसे कैसे तड़ पाए हाए मैं जो आखे बंद करूँ मेरे सपनों में तुआए सपनों में आखे मुझे को कैसे कैसे तड़ पाए जीने ना देखी मुझे को मिरी जान तेरी एंगर आई अपो सही न चाए मुझे से एक पल के जुदाई कई वकैत लूरी सारी रात जीय खार तेक तक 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 वơn ले जी रात तक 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 बोले मस्ते चाले बोले मैं जो सोचो तेरी बात जी रात तक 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 बोले काचा हूँ कई आदी रात जी रात तक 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 बोले कि कहां रह जाते हो फिक्र हो जाती है मुझे कितना वक्त हो गया है खाना कब से लगा कर बैठी हूं चलो चलो बैठो पहले खाना खालो कि कि अगा करें यह सी है पार है कि क्या हुआ हुआ कि ऐसे फ्रेकर पैसे है कि है था कि मैं लेशेए अभी आउख्वारे पॉलंद देख रहा था इक तमाशा वोट भीचे हुए थे मेरे गिगगी बंद गई थी मेरी क्यों ऐसा क्या देखा आपने पीचों बीच एक खुली सड़क पर कुछ गुंडे एक लड़की को पुलीस जीप में ले जा रहे थी और मैंने देखा उन गुंडों में जैस्पाल राना का लड़का नागेश भी था एक समाज सिवक का धिंडोरा पीटने वाला जैस्पाल राना आज इतनी बड़ी पावर बन बैठा है कि उसका बेटा सरे आम सड़क पर इतना घिनोना अपराद करता है और पुलीस भी उसके साथ मिली हुई साथ साल का ये बुड़ा इसने अपनी आखों के सामने गुलामी की गाली स्याही को मिठते हुए देखा है इस हाथ से को बेबस और लाचार की तरह देख रहा था मेरे जी में आया कि मैं पुलीस को जाकर रिपोर्ट करूं लेकिन बाद में खयाल आ कि पुलीस भी तो इस घिनोने अपराद में उनके साथ मिली हुई है नहीं नहीं किसी से कुछ कहने की जुरूरत नहीं है और आपने कुछ नहीं देखा काहितरी आप आज मेरी बात माननी जी मैंने आज तक आपको किसी बात के लिए नहीं रोका लेकिन इस बात को दबाना ही है हमें नहीं उलजना ऐसे लोगों के साथ आपको मेरी सोगन आपने कुछ नहीं देखा बस ये दिख सालुके की लड़की की खबर अकबार में छपी है पुलिस अपनी कारवाई कर रही है अरे क्या कर सकती है पुलिस जिन गुंडों के इतने बड़े होसले कि एक लड़की को उठा कर उसकी इज़त दूपकर उसे मार कर गाड़ी के नीचे डाल दें ये काम कोई छोट अब भूल गया अच्छा अभी तो आप घर जाईए माने बलाएं आपको कि अगया कि मास्टर जी मास्टर जी चल बेटा जल्दी से पैर चूम आश्रवात लेन का कुछ रहा है आज तो माबाब का ही सब कुछ होता है जीते रहो हुआ आपकी क्रिपा से इसकी पढ़ाई चल रही बासर जी आप कोशिश ना करते तो मुझे नौकरी भी न मिलती अच्छा हुआ आपके दर्शन हो गए अब यह जरूर पास हो जाएगा अच्छा चलता हूं आप सब जानते हैं कि श्री राणा जन का ल्यान के लिए कई बड़े का कर चुके हैं आज भी समाज और देश के हित में इनके प्रियास जारी हैं अब मैं श्री राणा से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने विचार इनके सामने रखकर मीटिंग की शरुआत करें कि बिगरते हुए हालात गुंडों का आतंक दहशत और डर में जीने वाला एक आम आदमी ऐसी ही कुछ तस्वीर है इस शहर की यहां पुलिस और प्रशासन के साथ जुड़े वे कुछ लोग मौजूद हैं लेकिन मुझे यह कहते हुए जरा भी संकोच नहीं हो रहा है कि इस शहर की हालत दिन बदिन बत्तर होती जा रही है इस शहर में हर इनसान अपने घर रोजी रोटी की जगा सड़क कहीं पर भी अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है गुंडा गर्दी का तो यह आलम है कि वो कहीं भी किसी भी जगा खुले आम अपना खेल खेल रहे हैं अब गुंडे किसी को धमका कर रकम वसूल नहीं करते मार कर उनसे चीन लेते हैं शहर से गुंडा ताक्तों को मिटाने के लिए पुलिस के हर नौजवान को आज कमर कस्नी होगी तालिया मत बजाईए मत बजाईए तालिया अब बजाई आशे लोगों की बाते सुनकर तालिया मत बजाईए आंके खोलिये आंके खोलिये और समझिये चोड़ो मुझे पबलिक का आदमी पबलिक पीटी है ना ये ठोड़ो अरे सुनो ठोड़ो ये नहीं आईए मासरी जी आईए आप इधर आकर बोलिये आपको कुछ कहना है ना स्टेज पर आकर बोलिये आ कहना चाहता हूं क्योंकि मैं पुतलों की भीर से अलग हूँ ये जो रखे हुए आपने यहां पर राना साब शेयर के बिगड़ते वे हालात पर अफसोस जता रहे हैं मासर जी माइक पर बात कीजिए राना साब यहां मंच पर खड़े होकर शेयर के बिगड़ते वे हालात पर अफसोस जता रहे हैं पुलिस को मश्वरा दे रहे हैं कि गुंडा ताक्तों को काबू में कैसे रखा जा सके यहां उचाई पर खड़े होकर एक समाज सेवी का मखोटा ओड़कर वहवाई लूट रहे हैं अरे किन गुंडों को मिठाने की बात कर रहे हैं राणा साब जैट के सबसे बड़े गुंडे तो आप यह देखे यह देखे और बाकी के गुंडों को अपनी छत्रचा में ले रखा है और पुलिस ने भी उन गुंडों को और आपको खुली छूट दे रखी है आपकी तागत और आपकी पहुंच के आगे घुटने टेक दिये पुलिस से भाई पुलिस की जुबान पर हमेशा एक ही शिकायत होती है कि शहर का कोई आदमी किसी गुंडे के खिलाफ किसी पुलिस टेशन में शिकायत दर्ज नहीं करता किसी कतल या लूट मार का कोई चश्मदीद गवा नहीं होता तो आज आप सब के सामने मैं मैं मास्तर सच्चिताना नगनी होतरी पुलिस को एक चश्मदीद गवा दे रहा हूं कर रात माहिम स्टेशन के पास रेलवे ट्रैक पर पुलिस एक लड़की की लाश बरामत की लड़की का नाम था भारती सालू के उस लड़की को क बताइए पुलिस बढ़ाएगी इस कारवाई को आगे बोलिये कमिश्टे साथ बोलिये जवाब दीजे अरे आपका जवाब देंगे आपकी पुलिस तो खुद उन गुंडों के साथ ही अब इस गवाह को बैसा की बनाकर दो चार कदम चल सकेगी आपकी पुलिस बताइए अरे बताइए पुलिक वीटिंग है बताइए जवाब दीजेए इने कुछ भी करने से पहले सोचते विचारते हो के नहीं एक जोपर पट्टी की लड़की उठा ली अरे कुछ तो स्टेंडर की बात किया करो ठीक है तुम जैसे लड़कों से ये सब हो जाता है ये भी ठीक है कि तुमने उसे मार डाला लेकिन ये ठीक नहीं हुआ कि उसकी लाश मिली रेल की पट्टडी पर डालने के बजाए उसे किसी गटर में नहीं फेंक सकते थे इडियोट ठीक है जो कुछ हुआ है उसे बूल जाओ मैंने कामरे से बात कर ली है वो सब कुछ संभाल लेगा आएंदा के लिए ज़रा ख्याल रखा करो पंडेश्वर जी वो प्लॉट का काम ठीक से चल रहा है ना कौन से प्लॉट का जी अरे वही राना कॉंप्लेक्स वाला हां वो वो बिल्कुल ठीक चल रहा है कल कमिशनर साब के साथ मीटिंग के बाद मेरी कौन कौन सी अपॉइंट्मेंट्मेंट्स हैं कल सुबह 11 बजे आपको गाधी बेमुरियल स्कूल जाना है जी वो स्वतरता दीवस के जलसे में मिठाई खाने से जो बच्चे मर गए थे ना उन्हें बधाई देनी है जी और श वो मेरी धाई भीगा जमीन के बारे में पूछा इसे अपनी जय में रखो दाइत्री विशाल देखो देखो अरे घूर क्यों रहे हो अब मैं 740 उपे पैंशन पाने वाला मामूली अध्यापक नहीं हूं और भी कुछ हूं कौन कहता है कि सच्चाई के साथ देने वाले लो उतना असान नहीं होगा अरे भाई तुम क्यों परिशान हो समझता डणा चेहर में कुछ लोग तो होंगे जिनकी आत्मा अभी तक नहीं मरी तो लोग नागेश की गिरिफतारी की मांग लेकर सडकों पर उतर आएंगे और पुलिस को जक्त मारकर नागेश को गिरिफतार करना पड़ेगा बाबजी अब समझ नहीं रहे हैं तुम इतना बड़ा हो गय अब यह उसे अंजाम तक पहुचाना मेरा काम है बस मुझे समझाने चले उस दिन देखना जब पबलीक सडकों पर उतर आएगी हाँ कि अगर आप कि अगर कि अगर कि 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 मुझे नागेश को गिरफतार करना होगा काम ले कि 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 मतलब ये खे नागेश को पुलिस कुटे की तरह घसीटी हुई पुलिस टेशन ले जाएगी कि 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 समाज सेवी जसपाल राना का बेटा बलादकार के चुर्म में गिरिफतार कि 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 मैं कोट में पैरवी के लिए परधान को खड़ा भी कर दूँगा और नागेश ठूट भी जाएगा अगर इस पूरी बहां भारत के बास वो रामायन जो मैंने रची है उसका क्या होगा 25 साल की मेंनत के बाद मैंने जो अपने नाम की एक पहचान बनाई है उसका क्या होगा एक लास्ता है कंबले पराम खोड़ बड़ी जवानी चरीए तेरे अंदर यह क्या कर रहाँ आप देश के नाम पर तब भाभे दूँ इतना बड़ा पाप कर देए तुझे शरम नहीं आई आपका कामले यह तुझे संदा नहीं छोड़ूँगा निकल जाए आपके यह तुझे शरम पर पाप तुझे प्यां कैसे तुझे का समझा नहीं तुझे पचारेगा आप प्लीज क्या कर रहाँ आरे हां औरत का तरजा देवी के समान होता है यह तुझा जाता है उसे और तुझे उसे बाजा दू समझ लिए प्ल्लों के पठ्टे कपूद क्राम लादे अज़साब अज़साब वह तुझे अज़साब मर गाजा कम ले अज़से छोड़ों वह ने आज मर गया तू इतना नीज पर तुझे तुना अपने बागते मूब अगर का लगती है समाज और देश मेरे लिए उलाज से बढ़कर है इसकी चान में बागते होगा मैं तो तेरी हटी पस्री तोर के रखूँगा तेरे जैसे मुझरिम को तो कानून के हवाले मैं करूँगा क्या कर रहे हो आपा इस्पेक्टर साहब ये रहा आपना अपरादी पselूब कर डिशände किया इसके साहां, ॉप्रादी के साहथ बूट कीरण के जाता है भून के एक जस्पाल राणम का बैटा हैँ मेरा बेटा होई नहीं सकता कर ONE कि राना साहब लोग आपनी पोजिशन के प्रभाव से अपने सगे समझ्दियों के हिफाज़त करते हैं मैंने कोई बड़ा काम नहीं किया है मैंने तो एक अच्छे नागरिक के तरह अपना फरिज निभाया है मेरे बेटे नागेश के उपर उनगली उठी कि वो गुनेगार है तो मैंने उसे खुद बखुद पुलिस के हवाले कर दिया मैं तो चाहता हूँ कि ये मिसाल बने उन लड़कों के लिए जो अपने बापों की पूजिशन की वज़ा से कोई भी गुनाह आसानी से कर बैठते है और बड़ा काम मैंने नहीं बड़ा काम तो किया है मास्टर सच्चे दनंद अगनी होतरी ने जिसने निडर होकर इस गुनाह के खिलाफ अपनी आवाज उठाई मेरी फोटो मत लीजिए प्लीज मेरी फोटो मत लीजिए अगर आपको फोटो लेनी है तो मास्टर जी की फोटो लीजिए और अपने अखबारों में छापिए सच्चाई पसंद इस मास्टर की तस्वीर घर घर पहुचनी चाहिए जाना साब नागेश को पुलिस के हावाले करने के बाद आपके मन में कहीं मैंने जो कुछ किया है अपनी इमानदारी से किया है और अब मैं चाहता हूँ कि पुलिस डिपार्टमेंट भी अपना काम पूरी इमानदारी से करें पास्टर जी घर पर है आप लोग घबराई ये नहीं घबराई ये नहीं अब उन्हें उठाने नहीं आया है कुछ पेपर्स पर उनके साइन चाहिए मैडम पास्टर जी को बुलाईए आप पास्टर जी क्या बात है भाई आप लोग इतनी रात को इस तरह रात को आकर आपको तकलीफ तो दीपर क्या करें ड्यूटी ऐसी है मास्टर जी उस लड़की के केस पे कानूनी कार्यवाई अब शुरू हो गई है मैं देख रहा हूँ वो केस आपने जो स्टेटमेंट दिया था उसी के बिना पर पुलीस आप कोट में केस फाइल करेगी आपके सिगनेचर की जरूरत है जी बता ये कहां साइन करना है एक बार फिर सोच लीजे मास्टर जी ये केस बलातकार और हत्या का है आपके साइन करने का मतलब है आपका नाम इस केस के चश्मदीत गवा के रूप में दर्ज हो जाना हो सकता है हदालत की कारवाई वहां तक पहुंचे कि नागेश को सजा हो जाए लेकिन ये सब इतना असन नहीं होगा क्योंकि नागेश जस्पाल राना का बेटा है जिसके हाथ में पावर है और जिसकी पाँच बहुत बड़ी है और मास्टर जी मैंने ता इसे कई केसिस देखे हैं जिसमें गवाहों की परेशानिया इतनी बढ़ जाती हैं कि एक स्टेज़ पर आकर वो अपना हाथ वापस खीचना चाहते हैं और पुलिस की मजबूरी होती है उनको पकड़ कर रखने की मैं तो सिर्फ अपना तजर्बा बयान कर रहा हूं एक मिनट आप अपना तजर्बा बयान कर रहे हैं या मुझे डरा रहे हैं मैंने जो सच देखा वही बूला है और जो बूला उसी पर आठल हूँ पताए कहां साइन करना है पताए नहीं रुक जाए आप साइन मत कीजिए पता नहीं मेरा मन कहता है हम बहुत बड़ी परिशान में फच जाएंगे फटल नीचे कर यहां के लिए क्या गोली चल गई तो आदमी मर जाएगा इडियाट कि बाफ कीजिए प्लीज कि नहीं आप आप साइन मत कीजिए मेरा मन बहुत भड़ा रहा है घायत्री डरने की कोई बात नहीं है हमारा कोई कुछ नहीं विगाड सकता तरना उन्हें चाहिए जिन्होंने गुना किया है मैं समझते हूं आपकी बात प्लीज साइन मत कीजिए विशाल भी में रोक पर देगा क्या है कि यह आप इपने रास्ते से पीछे अटने वाला नहीं और तुम बजाए मुझे कुछ कहने के अपनी मा को समझाओ और तुम्हारी मां के आसों के लाबा और भी कुछ है की नहीं सचिता नंद अगनी होतरी की जिंदगी में तुम लोगों के दिलों में इस नाम के लिए कोई हिज़त है की नहीं मैंने जिंदगी में अपने सुक के लिए तुम लोगों को कभी चोट मचाई है पर इस ठितियां कैसी भी रही हो एक भाप और पती की पूरी जिम्मेदारिया तो निभाई है मैंने और अब मेरी सोच मेरे फैसले बद भी मेरा को अधिकार नहीं रहा जो सच्चाई और पुरुषाद मेरी जिन्दी की भर की पूजी है तुम दोनों चाहते हो कि मैंने उसे कुछ कुछ ताकत कि अरे विशाल तू यहां मा ये मा तु जल्दबाजी मत करना अगर पसंद नहीं आई तो अगले सामबर दूसरी नहीं नहीं यही तो है वो ऐसे ही सोचीती मैंने वेटा क्या नाम है तुम्हारा नहीं हो जोर से बॉल नहीं हो बिल्कुल सही है जो एक बार देखें नहारता है रह जाए अब यह कहेगा तभी तो परशुएगी क्या जीतिर जीतिर कर देखों, दिल मेरा दर्टके देखों, दिल मेरा दर्के 23rds Muslim कोई सांसों में भड़के, हाँ देखो जी देखो दिल मेरा धरके, शोला सा कोई सांसों में भड़के, नील चुराए, हो शुडाए, इसकी आदाएं बड़ी हाई, पंजाबी कुडी मारे चटके, पंजाबी कुडी मारे चटके, देखो जी देखो कैसे उकड़के आते करें मेरी बाहें पकड़के मुझको सदाए नैला लडाए छेरें मुझे से दिखे कंजाबी मुंडा मारे चलिके कंजाबी मुंडा मारे चलिके आटों के नीचे में दबा के दिवा न करते दिये मुष्को लाके मेरी अचाप देखो क्यों ऐसे मरता मेरे लिए क्या है भरता गाल गुलाबी, जाल शराबी, देखूं इसे तो अख़ प्रें, बंजाबी कुरी मारे चतिके, बंजाबी मुन्डा मारे चतिके, बंजाबी कुरी मारे चतिके. हाथ लगाना दिल पर एचानी लादा समझना मैं हुझ सयानी मिर्शी के जैसी भूली ये बोले ऐसे चले जैसे अपना गिन डोले पाग बड़ा है पीछे पड़ा है पाने गने सबले पंजाबी मुन्ना मारे चुटके पंजाबी मुन्ना मारे चुटके पंजाबी मुन्ना मारे चुटके पाल जाच। देखो जी, देखो दिल मेरा धर्के शोला सकोई सासों में भढ़के देखो जी, देखो कैसे अकड़ के पागर करे मेरी पाहे पकड़ के नील चुराए, ठोशुराए छेरे मुझे कि पुद्रे पंजाबी बंदा मारे जब्रूच फटे पंजाबी मुन्डा मारे चटिके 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 देखो मा, विशाला भी तक नहीं आया मिल की है वह आता ही होगा लो थोड़ा से पानी नहीं ठीक है मुझे कुछ नहीं चाहिए मैं बिल्कुल ठीक हूँ घबराओ नहीं मिशाल आते ही पुलिस्टेशन ले गया उन्हें पूरे देड़ दिन के भूग के बाद तो रूटी तोड़ रहे थे वह मैं मैं अखुद ही मैं ही जाओंगी पुलिस्टेशन मुझे ही जाना होगा रह गया विशाल भी नहीं जाने कहा रह गया वह बगवाद मैं ही जाती हो बस मां विशाल तेरी बाबजी को पुलिस ले गई वैस सब जानता हूं मां बेचे वह देर दिन से भूके उन्होंने गवाई क्या देदी मास्टर अभी तो ये कोट की पहली टारी की टैयारी चल रही है कानून में एक बात को कई बार बोलना पड़ता है और कई बार लिखना पड़ता है क्या लिखना पड़ता है मैंने तो कहा है कि पुलिस जब जहां मेरी मौजूद्गी चाहेगी मैं पहुंच जाओंगा तो फिरी मेरी बात को घुमा फिरा कर क्यों लिखा जा रहा है इंस्पेक्टर मास्टर ये हमने सब तुमारे हक के लिए रखा है हो सकता है किसी टारिक तुम बिमार पर जाओ हम अपनी ट्यूटी कर रहे हैं क्यूटी कर रहे हैं एक गवा के घर में पुलीस किसी वी वगुज जाएगी उसे उठाकर ले आएगी और ये पेपर के स्टेट्मेंट ये सिक्नेचर कब बंद होगा ये नाटक शाल तुम चुब अब ये कोर्ट के फैसले तक चलेगा और ये नाटक नहीं है कानून का कामकाज है इंस्पेक्टर ने आप ठीक कह रहे हैं मैं समझता हूं आपकी बात को अरे ये सब टांग डालने के पहले समझना चाहिए था ना अरे ये तो बुढ़्धा है इसका दिमाग बरोबर नहीं है इस्पेक्टर उची आवासे बात करने का इधर तुम ही से तुझे बात करने की क्या ये तरीका बुजर्ग से बात करने का क्या कर लेगा तु अंदर कर देगा मुझे अब ये कारवाई में आगे बढ़ाऊंगा बहुत नशाल है तुझे इस वर्टी का है आपकी कोई गलती नहीं तिमाग इसी का खराब हो चल तुम्हें साथ चल मैं करता हुआ है हाथ बस हो गया ना तुमने भी तो अपना उसा उतार लिया ना इस पर तो क्या इसे थपड़ मारकर मुझे सुख मिला इससे पूछो कि वहां पर ये नौबत आई क्यों कि मुझे इस पर हाथ उठाना पड़ा या इतनी वहां पुल अगर आज तुम्हें वहां कुछ हो जाता उसके बाद क्या होता एक पुली स्टेशन में पुली सुफिसर पर हाथ उठाने का बत्लम समझते हो तुम कुछ करने से पहले आगे पीची का सोचते हो कि नहीं आप कितना सोचते हैं कुछ करने से पहले इसारे लोगों के बीच कि उस गुद्धे के नाम उच्हालने से पहले आपने कुछ सोचा था? वह वाक्या अपनी हाँखों से देखा है? उस ब illumin परlessly में पिस्ताहित करने से पहले आप सोचा था? आपने सोचा था किन तकलीफों में आपका परिवार आ सकता है सोचा था आपने विशाल चुप कर और जा यहां से कारित्री आज मैं जान गया विशाल अब मेरे कंदों से उपर हो गया है कि नागेश है कि नागेश बेटे बेटा मत बोली मुझे मरच का बेटा आपने पेछान उस्साम कर मैंने कुछ गलत नहीं किया है अगर ऐसा नहीं करता तो तुझा बचाने के लिए आज मेरी यह पोजीशन ही न रहती पोजीशन है तो सब कुछ आ है अब मैं कोई भी गेम खेल सकता हूँ तू लॉक अप में बहुत दिन तक नहीं रहेगा परद्धान को तू जानता ही है वो कभी कोई केस नहीं हारा आज वो अमरीका से वापस आ रहा है परद्धान साब इस केस को जरा आप अलग नजरिये से देखिए दो तिन तारीखों में ही इसका फैसला हमारे हग में हो जाना चाहिए मेरा बेटा नागेश सलाखों के पीछे चतनी राते रहेगा उतना ये भारी पड़ेगा सब को तुम कौन सी अपील कभ करते हो और किस तारीख को तुम्हारे हाथ क्या लगता है यह सब इसाब के दाब तो वहरा है राना साहब नागिश के लिए मैं कमपरेशान नहीं हूं वो मेरे बेटी जैसा ही है फिर यह केस्त में चुटकियों में निप्ता दूगा वैसे तो इस शहर में लोग देखते नहीं है और देखते भी है तो बोलते नहीं है यह पहला प्राणी है जो देखता भी है और बोलता भी है कमपरेशाब मैं जैसे जैसे कहता हूं वैसे आप करते जाएए मास्ट सच्चिदानंद अगनी होतरी सीधा है सच्चा है इमानदार है और खास बात यह कि वो दिल से काम लेता है और जो दिल से काम लेता है उसके दिमाग पर चोट करने चाहिए कोली क्यों चलाई कोली मैंने नहीं चलाई कोली नहीं चलाई तु कबूतर कैसे उड़े मुझे का पता कैसे उड़े देखिए अब आप अपना ख्याल रखेगा देखो विशाल तुम्हारी मा की कंडिशन देखने के बाद ऐसा लगता है कि अब इन्हें अच्छा चलता हूं कि अगर्णा कदिनार्त परित्राण परायने सर्वस्यातर हरे देवी नारायनी नमस्तों ते मास्टर जी प्रशाद प्रसाद लीजिये परशाद की जगा बिच्छू क्यों दिया आपने देखा पंड़ी ने मुझे परसाद की जगा बिच्छू दिया क्या बात करें मास्टर जी नीचे तो परसाद गिरा हुआ एक दबाई नहीं है इनकी 140 रुपे हुआ कि अग्या मास्टर तुम समझता क्यों नहीं कानून का काम तो कानूनी तरीके से होगा ना मैं सब समझता हूं पड़ा लिखा हूं लेकिन जिस तरह से आप मुझे परेशान कर रहे हैं न वो रिलाक्स मास्टर जी रिलाक्स आप तो हमारी मदद कर रहे हैं फिर हम क्यों चाहेंगे आप परशान हो और आपने जो काम किया है उस काम को करने के लिए हिम्मत चाहें लेकिन हिम्मत करने से पहले आपने अच्छी तड़ा सोच लिया था ना अरे आप लोग क्या करने आपको खर चुड़ नरे इस तरह पीछोड़े से इस तरह चोरी चोरी क्यों ले जा जा रहा है आप धक्का मत दीजिए तक खुल चला जाब भाई जाल आप आप आहां आप आण भाई आन्म आरप आप जल्दे इस्टराट कर वाई चलता है चलता इंद जै fare जला रहें मां शराण पीके गाडी क्यू चला रहे हैं मैं तो इस तो पी रहे ले जा रहे हूं अरे कहा शरा पी रहे है कि अरे कहिक यह र्याटिक। मैंुलày सवतर उन्हालक के खर्णिजिए कित तह्मेम स advise टतनर अर्य करें। कि अब आई उतर ये आपका घर आ गया अब है अब है अब आद एगर की परशाने देख कर मा की तबिएट पिकड़ती जा रही है बाबुजी के बारे में सोचता हूं खलत तो वह भी नहीं है अन्या पुलीसर कानून में ऐसे लोग ही कहां जो सच का साथ है अगर बाबुजी का विश्वास अगर तुम बाबुजी को समझाओगे तो वह समझ चाहेंगे इंसानियत के नाते जो उन्होंने किया सो किया अब क एक आदमी जो सचाय के लिए लड़ रहा है वो खुद परिशानी उसे चकड़ा हुआ है बहुत सवाल उड़ते हैं बहुत एक तरफ मां का परिशान चहरा पता नहीं आगर जाकर बाबुजी की लड़ाई क्या मोड़ लेगी मालोड नागेश राना पर लगी चार्शीट पर अपनी दलीले रखने से पहले मैं इस केस के बुनियाद पर रोशनी डालना चाहता हूँ मालोड एक सामाजिक संसाज शहर में बढ़ते हुए क्राइम के विशेपर चर्चा करने के लिए क्रॉस मैदान पर एक मिटिंग और्गनाईज करती है जिसमें पुलिस के बड़े-बड़े ऑफिसर्स समाज सेवी और काफी तादाद में प्रेस के लोग भी मौजूद हैं उसी मिटिंग में चीफ गेस की हैसे से जस्पाल राना भी वहां मौजूद है उस मिटिंग के दोरान जस्पाल राना मंच पर खड़े होकर कुछ बोल रहे हैं तभी वहां फिल्म नायक की तरह एक आदमी आता है और जस्पाल राना पर उंगली उठाता है शहर में बढ़ते हुए क्राइम के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराता है यहां तक कि मंच पर खड़े होकर जस्पाल राना की बेटे नागेश पर बलातकार और हत्या का आरोप लगाता है उसका कहना यह है कि उसने नागेश और उसके साथियों को एक लड़की को उठाते हुए देखा है मंच पर यह जबरदस्ट ड्रामा किया मास्टर सचीदानंद अगनी होत्री ने लकिन सबसे पहले अदालत के लिए साफ होना बाकी है कि इस तरह की कोई घटना हुई भी है या नहीं मिलोड वरली नाके पे तीन बत्ती अलाके में रात को ग्यारा बजे जहां सेकड़ों लोग आ जा रहे हैं नाके के बाएं तरफ चित्रा सिनिमा का टेक्सिस रैंड डाएं तरफ हॉस्पिटल के सामने खुली हुई दुकाने ऐसे माहूल में कुछ गुंडेक लड़की को जबरन उठाकर पुली जीप में डालते हैं उस लड़की की चीख बुकार वहां मौजुद लोगों में से किसी की कानों तक नहीं पहुँची सिर्फ मास्टर जी ने नजारा बखु भी देखा लेकिन अपने किसी नजदी के पुलिस स्टेशन में जाकर इन्होंने कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं की शायद उस वक्त इनकी परेशानी ये रही होगी कि इन्होंने पुलिस को नागिश की मदद करते वे देखा है मास्टर जी ने उस वक्त पूरे होशोवास में पूरी समझ के साथ काम लिया एक आम आदमी की तरह उन्होंने भी अपने आपको इस मामले से दूर रखना है बहतर समझा लगिन अगले ही दिन क्राउस मैदान में इनका दूसरा रूप सामने आया जो शक्स ये घटना देखने के बाद डर कर पुलिस स्टेशन की तरफ बढ़ने वाले अपने कदम रोक लेता है वही शक्स हजारों लोगों की भीड में खड़े होकर जस्पाल राना के हाथ से माईक चीन लेता है माईक मैंने चीना नहीं था खुछ जस्पाल राना ने मुझे दिया था और ये घटना तीन बती नाके से कुछ दूरी पर हुई थी जट साब जित्रा सिनेमा की पाई तरफ वल्ली विलेज को ज़सर्क जाती है उसके पास कुछ रेलवेज की परारी बिल्डिंग्स है उनी बिल्डिंग्स से उस लरकी को बाहर लाया गया था मैं जो कह रहा हूँ सत्ती कह रहाँ ज़ेख साब जिन्दगी महालात कुछ भी रहे हों मैंने कभी जूट का सहारा नहीं लिया मेलोड मैं मास्टर जी से कुछ सवाल पूछने के इजाज़त चाहता हूं इजाज़त है मास्टर जी बतौर अध्यापक आपने एक स्कूल में कितने साल निकाले पूर्णिमदीवी विद्याले में करीब 11 साल था इससे पहले भी आप किस स्कूल पे थे अक सरकारी स्कूल में 4 साल चार साल क्यों आपकी सवाल का से क्या तालुक यह मेरा धाती मामला है मैंने कौन सी नौकरी कब और क्यों छोड़ी इसे अदालत को क्या लेना देना आप सिर्फ सवालों का जवाब दीजिए अदालत का काम अदालत पर छोड़िए यहां सिर्फ एक नौजवान की जिंदगी का सवाल नहीं है इस केस में एक समाज सिवक्ती शक्षित और उसकी प्रतिष्ठान दाओं पर लगी है बहतर यही होगा कि आप पैश में आकर ज़लाने की बज़ाए आप धेरे के साथ मेरे सवालों का जवाब दें और मैं साबित कर दूंगा कि मेरे पूछे गए हर सवाल का तालुक इस के साथ है अब बताइए आपने सरकारी विद्याले में सिर्फ चार साल ही काम क्यों किया क्योंकि वहां जो मैं देख रहा था एक अध्यापक होने के नाते मेरे लिए शर्मनाक था कि वहां कि अध्यापकों ने शिक्षा जैसी सेवा को बाजारू बना दिया था कि स्कूल के बाहर दुकाने खोली थी उन्होंने और स्टूडेंस को टूशन पढ़ने के लिए मजबूर किया जाता था जब मैंने इस बात का विरोध किया तो मुझे तरह तरह के तरीकों कि मेरा अपना आत्म सम्मान बचा पाना वहां भी मुश्किल हो गया था लेकिन इस बार आप स्कूल से हटे नहीं आपको हटाया गया हाँ आप ऐसा कह सकते हैं मास्टर जी स्कूल मैरेनेंट के रिपोर्ट के मताबिक आप अपने काम में गयर जिम्मेदार और लापरवाह थे मसलन हिंदी के प्यूरेड में आप अपनी क्लास से हमेशा गायब रहते थे ऐसा एक ही बार हुआ था और क्लास से गायब होकर कोई मैं पाप का काम करने नहीं किया था हमारे स्कूल के चपराशी के घर गया था मैं उसे बहुत तेज़ बुखार था उसकी देखरेक करने वाला कोई नहीं था इसलिए उसके घर जाकर मैंने कोई दवाइयां लेकर दी थी और एक बारा ऐसा भी हुआ था कि आप अपनी क्लास और भी लोगों में बटी थी और इस खिलोने काम को अन्जाम देने के लिए सबसे बड़ा हाथ था जलंत अपनि अस्कूल थे संस्ता प्रिसमें पर बदमाबक करती है पूछताच के लिए मुझे पूलिस पीछे के दर्माजे से अंदर लेकर जाती है में पुछ ताश के बाद पुले स्टेशन से मुझे घल जा जाता है तो जीप उल्टी चलाई जाती है और तो और मैं बंदेर पुझारी से प्रशाद मौंगता हूं तो प्रसाद की जगा मेरे हाँ मैं यह नहीं कह रहा बाबजी आप कहना क्या चाहते थे आपकी कोई बात का मतलब भी नहीं बनता था वो कोट है बाबजी कोट मुझसे निकली हर बात को पकड़कर वो खेल खेलते हैं अशनीवार को गनेश चाहती के दिन पैदा हुआ तो फैर को दोबेटें साथियों गृटती के दिन पैदा हुआ था झाले और उसी दिस दिन तुमारे भाई मेरे सालिय की शाधी तुम्हें याद है मुझे सब याद है सब याद है सब पर रखता हूं मैं अपने पास यह देखो सब पर यह देखो तरह की पूट है कि कोट में कहीं भी मेरी बाते बहकी हो सकती है उम्र के बोज में मैं अपना दिमागी संतुलोन भी खो बैठाओं यह भी सच हो सकता है कि विशाल यह तो नहीं हो सकता कि मैं शराप पीने लगाओ कि यह बोतल मेरे बैक में रखी गई है मुझे परिशान करने के लिए बस बाब जी अब आपको कुछ और बोलने की जरूरत नहीं कि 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 आप अंदर नहीं जा सकते हैं तुम को अंदर आने के लिए मना किया ना इसी भी साब मैं आप अब सब कुछ मेरे सामने होगा मेरे बाबुजी से क्या पूछा जाता है क्या लिखाया जाता है सब कुछ मेरे बहुत इंतिसार किया था तू कर अरे क्या बता हो जारा चानक मेरी माकेट इवित खड़ाब होगे को फून किया है वह घर पे थे ने फिर होस्पेल में लेकित तू बता तू का था मैं वो दीपवार में था यार बड़ा मज़ा आया अच्छा आएएए फिर तर फिने पूब मज़ा किया होगा इसलइड यार इंस्पेक्टर उसन कोट के बाहर वो बैग तुम ही ने दिया था ना हां मैंने दिया था तो फिर वो दारू की बाटल भी तुम ही ने डाली होगी कहना क्या चाहता है तू कि वो दारू की बाटल उस बैग में तुमने डाली थी विशाल, विशाल, रुख जाओ रुख जाओ विशाल, चोड़ो मुझे, चोड़ो मुझे, विशाल करे करें, विशाल, विशाल, चोड़ो मुझे, विशाल चोड़ो मुझे, विशाल का जल्दी चूटना मुश्किल है, केस काफी बिगड़ गया क्योंकि उसने पुलिस वालों पर हाथ उठाया है कि आप कोशिश तो कीजिए वकील साब कोशिश कर लेते हैं लेकिन चांसिस बहुत कम है मेरा केस भी कोट में मैं पुलिस का कवा हूँ एक तरह से मैंने कानून की मदद की है लेकिन कुछ लोगों ने मेरे बेटे को जूटे कून के इलजा में लौकर में बंद करवा दिया है आप उसकी जमानत करवा दीजे बाद में उसका भी केस कानूनी तरीके से चले कोई बात मैं आपका पहुत आभारी रोंगा देखिए इस मामले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता हूँ पुलिस की करवाई में हमारा कोई दखल नहीं होता आम सॉरी जट साब मेरी बात चुरिए ज़िए बेटे की सवाल है जाने ज़िए ज़िए आपने इस तारीख में केस को कितना तोड़ा है यह मुझे मत मताईए मेरे बेटे नागेश को लॉक अप के अंदर आज पूरे तेरा दिन हो गए है यहां मेरी आत्मा पर बोज़ बढ़ता जा रहा है क्योंके मैं ही उसे मार मार कर पुलिस स्टेशन तक ले गया था यह सच्चिद अनं स्कूल मस्टर द यह जानते हुए भी कि उस लड़की को मेरे बेटे ने उढ़ाया था मामुली साम मास्टर मामुली साम मास्टर चश्मदीद कवा जिसमें यह सब अपने आँखों से देखा है मास्टर सच्चिता अनंद अगनी होत रही है कि गामले साब नागेश को दो घंटे के लिए और आज रात के लिए मास्टर जी की सिक्रेटिय हटा दो अब यह नया क्या है कुछ मुझे भी तो बताओ राना साब अब तो यह केस आने वाली इसी तारिक में निपड़ जाएगा देखकर बोलने की बीमारी है ना इस मास्टर को अब मैं जो उसे दिखाऊंगा कोल्ट में बोलना बहुत भारी पड़ेगा उस मास्टर को कर दो में ऐस फुआ कर दो से क्याहका है उसरी नाएगवा पर छेखर भी , यह दो से फटेखर देखर में, इक कि खूसा करेका औराम मेुआ है क्युआ है क्युआ है मा ये दूद पीलो फिर दवायां भी तो लेने हैं आपको नहीं बेटे और कितनी दवायां खिलाओगी मुझे मैं इतनी बिमार थोड़ी हूं आज पूरे पांच दिन होके विशाल को देखें क्या केते हैं वकील साहब कब तक छूटेगा वह वैसे हम पूरी कुशिश कर रहे हैं के विशाल जल से जल छूट जाये कल हमने कोर्ट में अपील भी कर दिये बस वो जल्दी भाहर आ जाएगा इतनी रात हो गई है यह भी अभी तक घर नहीं लोटे हां हां क्या हुआ है नमस्ते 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 बाबुजी कैसी बेटा ठीक हो क्या बात है क्या फिर कुछ कुछ नहीं है कोई बात नहीं है है और मैं तो इतनी रातक कोई खास काम निपा भी नहीं कि यूवी गाडन में बैठा था आ या अजय माफ हमेंदो चैनल है करा और पाता ही नहीं शपशते भाक नहीं छला कर दो अब करो गाईत्री क्यादे hacer cap ass 2 Beijing वाला है कल कोट की तारीख है न सब ठीक हो जाएगा जल्दी छूड़ जाएगा तो मैं जेट साब को मिला था उनके बंगले पर बहुत नेक इनसान है मेरे केज का फैसला तो आज की तारीख में हो जाएगा उसके बाद उसके बाद मैं तेरी जमानत के लिए बहुत दौड भाग करूँगा अब तो अच्छे अच्छे वकीलों से मेरी जान पहचान भी हो गई है तेरा केस में किसी अच्छे वकील को सौप हूँगा अच्पन में तो मेरी इस घड़ी के साथ खेला करता था एक बार मैंने तरह स्कूल बैक से भी बरामत की थी याद याद है मैंने तेरे को एक चपत भी लगाई थी पिछले कुछ दिनों से मेरे लिए घड़ी बेजानसी हो गई है इसकी सुयों की रफतास से मैं दाल में नहीं मिला पा रहा हूं तो इसे न इसे तू रख ले शायद शायद तो इसकी रफतार पकड़ सके जल्दी छूट जाएगा तो कि मास्टर जी आज कोट की कारेवाही के लिए मानसिक तोर पर आप पूरी तरह से तैयार हैं हाँ मैं पूरी तरह से स्वस्थ हूँ और तैयार भी आप कारवाई शुरू कीजिए मिलॉर्ड ये रही पैनल अफ डॉक्टर्स के रिपोर्ट इस रिपोर्ट के बारे में मैं कुछ देर के बाद बात करूँगा मैं लॉर्ड इस सच्चाई से इनकार नहीं किया जा सकता कि एक गवाह को अदालत की कारिवाही में जहनी तौर पर परेशान होना पड़ता है कानून के हाथों कोई गलत फैसला ना हो इसलिए अदालत में कुछ मुद्दों को बार-बार दोहराना पड़ता है चेड़ना पड़ता है आज गवाह के कटखरे में खड़े एक अध्यापक के चेहरे पर परेशाने देख कर मुझे भी बहुत दुख होता है माई लोर्ड, मेरे जिन्दगी में अध्यापक के बहुत बड़ी आहमियत है मैं बच्पन में बहुत बड़ा शरार्ती था और एक अध्यापक ने मुझे सुधारा था उसी अध्यापक से मेरे जिवन को एक सही दिशा मिली इसलिए आज मैं हर अध्यापक के बड़े इज़त करता हूँ आज कानून का हमायती होने के नाते मैं अदालत की मर्यादा को बचाने की कोशिश में लगा हूँ जहां एक तरफ इस बात की मुझे खुशी है वहां दूसरी तरफ अफसोस इस बात का है कि मेरी इस कोशिश में एक अध्यापक को परेशान होना पड़ रहा है हाँ तो मास्टर जी तेरा अक्टोबर की रात को आपने जो भी देखा मैं फिर एक बारा दालत के सामने रख रहा हूँ आप एक बायान को दोरा रहा हूँ तो तेरा अक्टोबर की रात को ग्यारा साड़े ग्यारा बजे आप वरली नाके के तीन बती चौरा हिससे गुजर रहे थे आपने एक लड़की की चीख सुनी आपने देखा कि कुछ लोग एक लड़की को उठा कर पुलीश जीप में डालते हैं उन लोगों में से आप नागे श्राना को पहचानते हैं आप उन्हें रोकने के लिए आवाज भी देते हैं लेकिन आपकी आवाज उन लोगों तक नहीं पहुंचती लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है कि उस लड़की की चीख आप तक पहुंच पाती है और आपकी आवाज उन लोगों तक नहीं पहुंचती नहीं इसकी भी एक वज़ा थी आप इने बताया था और बिल्कुल दुरुस्त था आपको याद है मैं मैं बताता हूं मैं बताता हूं जहां यह घटना हुई वहाँ पास में एक रेलवे ट्रैक था जहां से एक ट्रेन गुजर रही थी जिसकी वज़़से आपकी आवाज दब गई हाँ ऐसा ही है हाँ तो यह आपने तीन बती की बाहे ही तरफ से यानिके चित्रा सिनेमा की पीछे की रोड्ट जो वरळी नके की तरफ जाती है वहाँ यह घटना देखी मतलब आप वरली नके से काफी दूर खडे थे टैक्सी स्टैंड के नाहीं तरफ यानि कि आप जहां खड़े थे उसके पीछे उस चौका मशूर हनमान मंदिर था मैं मैं ठीक है रहो ना आप हनमान मंदर के सामने खड़े थे ना आप मंदर के पास खड़े थे ना कि नहीं मैं मंदर के पास नहीं खड़ा था मैं चर्च के पास कड़ा था था हाँ हाँ ठीक के रहें आप आप चर्च के पास खड़े थे अचा नागेश और उसके साथियों नहीं लड़की को उठा कर जिस गाड़ी में रखा वो पुलीश जीप थी आपका बयान फुक्ता तरीके से यह है कि रात के साड़े ग्यारा बजे आप वरली नाके से कुछ दूर हरमार मंदर के पास से आपने एक लड़की की चीक सुनी आपने देखा वरली विलेज की तरफ जाने वाली रोड के पास रेलवे की पुराने बीडिंग से कुछ लोग ए लोगों ने रोकने की कोशिश की लेकिन उस वक्त नजदीक से ट्रेन गुजर रही थी आपकी आवाज दब गई लोगों ने लड़की को एंबुलेंस में उठाकर डाला और वो चले गए मेरी बात पूरी तरह से दुरुस्त है ऐसा हुआ था उस घटना में लड़की चिला आए लड़की जिस गाड़ी में डाली गए वो एंबुलेंस ही थी हाँ मगर अब भी आपने बताया वो पुलीश शीप थी बेहतर यही होगा कि आप अपने लफ़ों में पूरी घटना अदालत के सामने रख दें मैं रात को वरली नाके से गुज़रा पूरी बात बताये पूरी बात क्या वक्त था क्या टाइम था उसवक घड़ी में याद कीजिए थोड़ा पिछे जाए कहां से आ रहे थे आप कहां से आ रहे थे आप मैं आखरी लोकल से चेम्बूर पे उत्रा और बस लेने के लिए नाके से गुजरा मास्टर जी आप वरली नाके से गुजर रहे थे आखरी ट्रेन से आप चेम्बूर नहीं महालक्ष्मी उत्रे होंगे हाँ महालक्ष्मी आखरी ट्रेन इसका मतलब है कि आप बारा साड़े बारा बज़े महालक्ष्मी स्टेशन उत्रे एक बज़े वरली नाका पहुचे इसका मतलब यह है कि ये घटना जो घटी वो एक बज़े के आसपास हुई अहां लेकिन आप तो बार बार ये दोहराते आ रही हैं अपने बयान में कि ये घटना ग्यारा से साड़े ग्यारा के बीच हुई और अगर 11 से साने 11 बज़े तक आप वरले नाके पिते तो महालक्ष्मी जिस ट्रेन से उत्रे थे वह आखरी ट्रेन नहीं थी कि मुझे अच्छीता याद है मैं चेम्बूर आखरी लोकल ट्रेन से बारा बज़ के 27 मिनट पर उत्रा था महालक्ष में उत्रा था आप किस ट्रेन से किस वक कहां उत्रे ये सवाल आपके लिए आप भी खड़ा है वरले नाकी की वो जगह जहां खड़े होकर आपने ये पूरी घटना देखी आपके पीछे को इमारत थी हमें हरुमान मंदिर के पास आपके पीछे मंदिर नहीं था च दर्श था चर्च बयान में कहा है आपने आप कभी महालक्ष में उतरते तो कभी चेंबूर घटना के वक्त आपकभी चर्च के पास खड़े होते तो कभी मंदिर के पास जिस गाड़ी में लड़की को डाला गया वह कभी पुलिस जीप होती है तो कभी अब्याइम्बूले मैं जुटा नहीं हूं मैं मेरी हर बात सत्य है 13 अक्टूबर को नागेश उसके साथ को लड़की को उठा तो मैंने जिस गाड़ी में देखा था वो एक पुलिस जीब थी और यह हादसा रात को साड़े 11 बजे हुआ था जहां से खड़ा मैं सब कुछ देख रहा था उसके पा इसका मतलब कल रात आपने ये घटना दोबारा देखी कल रात चेंबूर नाके पर नागेश ने फिर से एक लड़की को उठाया था लौर्ड मास्टर जी के इस किस्से के तार को मैं छेड़ना नहीं चाहता नागेश जिसे क्राइम ब्रांच के लॉक अप में पुलिस सुरक्षा में पूरी एहतियाद के साथ रखा गया है उसे कल रात मास्टर जी ने चेंबूर नाके पर देखा मास्टर जी की दिमागी हालत को बहतर समझने के लिए मैं आपके टेबल पर रखी हुए रिपोर्ट पर आना चाहता हूँ रिपोर्ट में ये साफ है उन डक्टर्स ने भी मास्टर जी को दिमाग की एक खास बिमारी का शिकार पाया है क्या मतलब है आपका एक मिनिट एक मिनिट आपको बोलने का मौका दिया जागा एक मिनिट मारोड ऐसे केसिस में पेशन की मेंटल कंडिशन ऐसी हो जाती है कि वो आँखों से देखता कुछ है और समझता कुछ और है मसलब सड़क पर वो भीड देखता है मजमा लगा हुआ है तमाशे का लोग मजा ले रहे हैं उसे लगता है किसे को पीटा जा रहा है पस या ट्रेन पकड़ी की जल्दबाजी में सामने से कोई भागता हुआ नजर आता है उसे लगता है उसका खून करने आ रहा है ऐसा आदमी हाथ के रुमाल को साप समझ कर चीख सकता है किसी के हाथ में पकड़वी कलम को रिवालवर समझ सकता है टेलिफोन की घंटी को बिजली का कड़कना समझ कर घर के खड़की दर्वाज़े बन कर सकता है ऐसे आदमी के लिए हर चीज़ के मायने उसकी पहचान कुछ और बन जाती है ऐसे आदमी को हर चीज़ से एक एक खास किसम का डर बना रहता है अभी रुमाल, कलम, टेलिफोन, साब, बिच्चू इन सब की बनावट अलगा अलगा इनका कामकाज अलगा अलगा इनका रंगरूप अलगा बिलकुल अलगा अब आप मुझे बताईए मासरीज़े आपके जेब में क्या रखा हुआ है मैं आपका खेल समझ गया वकील साब मैं समझ गया कि आप अदालत में ये साबित करना चाहते हैं कि सच्चितानन अगनी होतरी जो इस वक्त इस कभा के कटखरे में खड़ा है एक पागल आदमी है लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं पागल आदमी नहीं हूं मैंने वहीं बोला है जो मैंने देखा है और मैंने आज तक जिंदिके में कभी जूट नहीं बोला है आप जानना चाहते हैं कि मेरी जेब में क्या है मैं आपको यहां तक बता सकता हूं कि आपकी जेब में क्या है मेरी जेब में यह कलम है जिससे लिखा जाता है मैं जानता हूं कि दिवार पर वो जो चीज है वो एक घड़ी है और उसमें इस वक्त चार बच कर आट-टीस मिनट हुए है मैं जानता हूं जो आदमी उस मशीन के आगे बैठा है वो एक टाइप राइटर है मैं जानता हूं कि मैं जानता हूं कि टेलीफोन से बात की जाती है कलम से लिखा जाता है मैं ये भी जानता हूं कि लोगों की भीड़ में जो और बैठी है वो मेरी थरम पत्री है उसका नाम गाइटरी है और उसके साथ जो आद भी बैठा है वो मेरे संधी है आप जानता हूं कि मेरा बेगुनाय गौता बेटा तो इस वक्ट जेल की सलाखों में सड रहा है और उसे छोड़ा नहीं जा रहा है जानता हूं कि यह चश्मे का कबर है और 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 भागल साबित करना चाहते हैं मैं भागल नहीं हूँ जानता हूँ ये कलब नहीं एक रिवाल्वर है और इससे आप भी मर सकता है आप जाना चाहते हैं क्याते हैं आप जाना चाहते हैं कैसे यह दिखिया है थे कैत्री कैत्री भी कैत्री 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 ही मैं एकी इनोन म relatively अरी नहीं है यह… भी है भी हादी घ्र कैत्री कैत्री आप एक रुए नहीं है तेरा बाप सर फिरा था उसने मेरे सामने जस्पाल राना के सामने ऐसे हालात खड़े कर दिये कि मुझे अपने ही हाथों अपने बेटे को लो लोहान करना पड़ा तेरा बाप मर तो गया लेकिन उसकी सजा अभी तक पूरी नहीं हुई कहते हैं कि बाप के शरीर को जब तक बेटे के हाथों आग ना मिले उसे मौक्ष नहीं मिलता और मैंने कुछ ऐसा बंदोबस्त किया है कि मास्टर की चिता को तेरे हाथों आग नहीं मिलेगी कोर्ट आउडर के हिसाब आए एए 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 एक मामूली से स्कूल मास्टर का खून इतना गरम होगा इसका मुझे अंदाजा ही नहीं था आमली तर्णा करोई से तर्णा करोई से पैसे आपको हैं आपको नहीं कैसे हुए एक बीटा अपने पिता का नुए ने कर सकता चलो चलो जल्दी का सौर जी को जी लुक जाओ मैंने कहा ना जब तक मेरा बेटा नहीं आ जाता ये अरती नहीं किसी जाएंगी छोड़ो गामरे सहाब विशाल मास्टर जी का एक लोता बेटा है क्या आपका कानून आपकी अदालत ये भी नहीं जानती के पिता की देखिए गरीवाबू कोड के ओडर्स विशाल की भलाई के लिए हैं हमारे डिपार्टमेंट को इंफोर्मेशन मिली है कि कुछ गुंडे जैसे लोग विशाल की गेम करना चाहता है उसके बाहर आने से शेहर में खुन खराब हो सकता है और इन ओडर्स के साथ हमें इंस्रक है बिल्कुल ठीक है आप अच्छी तरह से अपनी ड्यूटी निभाईए जला दीजेने जिस तरह अदाल्य चाती है उसी तरह जला दीजेने इस आत्मी के साथ यही होना चाहिए पेचे के हातों आग नसीब नहीं होने चाहिए इसके शरीर को जिंदगी पर सच्चाही और जुझ फूजा करते रहे इस सदा दो मिली चाहिए जला दीजे जला दो बांदो इसके साथ यह होना चाहिए लेकिन कामली कि आपका देर सिर्फ ये सची दाना नगनी होतर ही नहीं बनेगा बल्के मेरे बेटे के क्रोथ की आख से जस्पाल राना से लेके तुछ तक सब बनेगे देर राक के देर जो भी जखम थे इनके सर में थे वो हमने साफ कर दिये ये कुछ दवाईया लिख कर दे रहा हूं ये महगा देजाए जाए व्योच वठयजाए इनके साफ तो ये जब कर दो दुछ पर देर देर राक कर देर राना प्रूप कर दो दोनेगे गभा देर दिये एमने अशना फिरते बनावच पर देर राख आए कि अइब कि पुझे कि अगरे जपा थी जवचे जए खुचे कि अगराइब झावी जवचे. झाल एाफ कि राना साहाब कि खबरदार अगर जेब से चिठी निकाली बंटेश्वर राना साहब मैं तो रुमाल निकाल रहा हूं जी अब देखे राना साहब इस बार बड़े भईया ने कौन सी चाल चली है लिखा है भती जी की शादी तब तक नहीं हो सकती जब तक वो जमीन ना बेच दूँ अब आप ही बताईए राना साहब जमीन को बेच कर मैं अपने दादा की आत्मा को दुखी तो नहीं कर सकता ना जी वो हमारे पुर्खों की जमीन है जी किस जमीन की बात कर रहे हो वही धाई बीगा धाल पूर से फिर से बड़े भईया की चिठी आई है जी निकाल लो हलो है अच्छा अच्छा राना साहब विशाल जेल तोड़कर भाग गया कांबले साहब ये खुश खबरी देते हुए आपका सीना तो बहुत फूल गया होगा तो आप अपरादी जेल तोड़कर भागने लगे हैं चुटाप मैंने तुम से कितनी बार कहा था कि विशाल के ओपर करी नजर रखना इडियाट पाकीश कहा है कर दो कर दो... वो खुटु पुटु पुटु फुटु पुले वो! शे वादी दिल्मा के खुटु पुले मेरे पिच्छू पड़े कुछ लड़के आंगे कुछ पीछे कड़े कुछ छत के ओबर कुछ नीचे कड़े पिच्छू पड़े मेरे पिच्छू पड़े पिच्छू पड़े मेरे पिच्छू पड़े हुआ हुआ है ये जह सहां है तो बरवानई यहां कितनَ है अह में जो वन कि नजारों कुछ भाऊ। जो ऒड हुप कैसे हुआ हुआ जुआ हुआ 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 थाज़धा हुआ हुआ धुछ नाख तो हमें चुछ इन को यह ल flash हुआ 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 च्छ 57 प्रुब्स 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 आओ राव जान मेरी उम्रा भी सत्रा है मेरे माजूम जवानी को यहां खत्रा है कोई आफोस मेरे दिल पे यहां भार कर कोई तुछ दे कोई चुप चुप की मुझे प्यार कर कैसे दुछों में यहां सारे चड़े कुछ जद के ओबर कुछ अगी चेड़े किछू पड़े, मेरे पिछू पड़े, कुछ लेड़े के हांगे, कुछ पीछे करने, कुछ छासे के हूब, कुछ निचे कुले मिच्छु बड़े, मेरे पिछु बड़े झाल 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 राना साथ विशाल को देखते ही गोली बार देने के ओर्डर्स हैं आप देखते जाएए चौवीस घंटे के अंदर उस विशाल की लाश आपके सामने होगी तेरे नागेश को चिता पर लिटा दिया है मैंने तेरी वज़े से मैं अपने बाप की चिता को आग नहीं दे पाया था मगर तू अपने बेटे की जलती हुई चिता को देख सकता है नागेश को किसी शमशान में चलाकर मैं उस शमशान को अपवित्र नहीं करना चाहता था मैंने उसे कपास वारी के पीछे एक कटर के पास चलाया है जाना वक्स से पहुंचेगा तो आग मिलेगी तेर करेगा तो राक क्या हुआ रहा है यह कैसी यह आग नहीं यह नागेश है नागेश है कि अधिया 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 शर्मा माच जो भी बात कर लिए कर लो से अगर जोग भी करो इसे तो सीरेस हो जाता है यह अगर चार टांगें होती तो इसका जवाब पूचो इसे सही है सही अगर चार टांगें होती ना इसकी तो क्या हाल है प्रधान साथ अपने परिवार वालों से नहीं मिलवा होगें हाँ हाँ क्यों नहीं है यह मेरा बड़ा बेटा है विनोध अमरिका में डॉक्टर है यह मेरी बड़ी बहु है और यह मेरा छोटा बेटा है पट्टा में फैक्टरी प्लान कर रहा है यह मेरी वाइफ और यह मेरा पोता है रिको मेरा नाम विशाल है मैं तुम्हारे दादा जी का एक लाइंट हूं तुम्हारे दादा जी ने मुझे बड़े मुश्किल से केस में डाल दिया है जिसका क्या हलोगा मुझे रही मालूं तुम जानते तुम्हारे दादा जी क्या है मैं बताता हूं कानून की दुनिया में बहुत बड़ी जगा बनाई है इन्होंने अदालत में केस जीतने के लिए इनका फेका हुआ हर तीर निशाने पर लगता है सच जूट के फर्क का ये यूँ खुलासा करते हैं यूँ इनसाफ की कुर्सी पर बैठे हुए किसी भी जज की कलम इनकी दलीलों के खिलाफ नहीं उपते हैं आदमी तो इतने नेख है कि खुद की तारीफ सुनना भी पसद नहीं करते हैं जाओ तुम अपने कबार जाए जाओ क्यों प्रधान साब खुद की तारीफ सुनकर पसीन आ रहा है किसी के मुझ से कोई आवाज नहीं निगलेगी कि कहते हैं जब मेरा पाप मरा था तो मेरी मां की आवाज बत हो गई थी बच्पन में तुझे एक अध्याबक में सुधारा था उस अध्याबक की वज़ा से तुझे एक नहीं दिशा मिली थी और मुझे एक वकील की वज़ा से मुझे माफ कर दो लखते उसने फोन की लाइन काट दिये और उसने दर्वाजे भी बाहर से बंद कर दिये हैं मुझे माफ कर दो नहीं प्रदान साहब बड़ी बड़ी अदालतों में ऊची अवाज के साथ जिसकी उंगली उठते हो वहाद जोड़कर माफी मांगे अच्छा नहीं लगता मुझे मत मारो मुझे मत मारो मैं कोरिट में तुम्हार ले कुछ कुछ भी कर दो कभी देख नहीं पाएगा प्रदान देखता तो तू इंसानों जैसा है तो टांगे मूह हाथ सर तेरी नसल तेरी कौम कुछ और ही है तू इस दुनिया से अलग है प्रदान और हम अलग देखना चाहता है देख मेरे खुन का रंग लाल है तेरे खुन का रंग लाल नहीं हो सकता मशूर वकील अशोक प्रदान गोल्ड मेडलिस्ट अब इस दुनिया में नहीं नहीं है कल अपने बाप को कंधा देते वक्त अपने दिल और दिमाग में ये बात कायम रखना कि एक बाप को नहीं बाप को कंधा दे रहे हो हलो कामले सहाब मैं नागेश बोल रहा हूं कान बोल रहा है नागेश बोल रहा हूं कान नागेश तुम जिन्दा हो आप मैं मैं जिन्दा हूं कामले सहाब कहां से बोल रहे हो इस वक्त तुम फिकर मत करना मागेश मैं आभी वहां पहुचा अच्छा मुझे ये बताओ आदमी इस वक्त कहा है वो इस वक्त यहां नहीं है वो बाहर खाना लाने गया है मिरे को बहुत डर लग रहा है कामने सहाब प्लीज अब ज़ली आये कामने सहाब प्लीज जली आये तुम ढरना मत मागेश मैं आभी वहां पहुचा कामले सहाब काम लेस्णाफ! इदा रुख बार! काम लेस्णाफ! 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 खाँ! कुपना है! प्लिवार का लुड़ एंगार कॉराग आपकपपटी जी बाला के इना गाए बाला का लुड़ कि बाला के लोग एंगाके आपको ब topic. पाँ… ठहुब प्रदए. पहुआ हाजाज। कर दो दो एपाई खो एपाई था लो एपाई उनी उनी पढ़ एफ पार खे झाई। लाँ, लाँ! लाँ, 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 लाँ! अज़ रदाँ दान खान बान दोन गड़ हों में थाए राँ वह रह रह राँ वह रह राँ बाँ्प वह रह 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 पैसो के जोट दो क्या दो ख वस लेज संगी. हाँ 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 हम यह नेशनल नोटल में बैट के चाय पी रहा है है ओम सदूंहित है नाफ में हें नापिये मैं लीजुक टेक्सी पीशि कर दोख अड़न prefixरा नियुक चा Awwony uk नेश–क्वित खादाफ अलटार्व रोकुश करंगर कांट रेम नाचीस करने अला मैं जराए दोगत नागेश नागेश। आगेश। अगेश। नागेश। नागेश। कर दो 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 कर ताहिजर आखिजर आखिए나 असमेरी वैं आखिसीत कर दोड़ी है और आखिए और आखिए मैंकि हुम और राखिए व कंविल नाखिए ताकर की जीना अंट शेजर नाखिए कहा था विशाल अगनी होतरी मैंने ऐसा बंदोबस्त किया है कि तुम अपने बाप की चिता को आग नहीं दे पाओगे याद है अब कैसा लगा मेरा बंदोबस्त एसाल पूर राना जी तो काई जच, एक बड़ाओ, आट झाल झाल जगाँ एक्राइब बड़ आप्रेमा का नह्यों ही जढ मया है उत मत आप गजा pan празд में अगे चार निएखे ऐन पीजमा का उता है जब है हम जो की। और आपके उलता पीलन ख तो कर दिएा एगे सहपो और आपके ठarias को ए मकली को काल Сबसु है और आपके है प्य nih yıl या आपके लैसके बाम म reais कि अवी ढूँखो एक नूब कि भी झा मुपफ मुफचार, की घुल consumer. कि हमाई एक जहते कल एक मुफफे क्वामाइखा, की दो चसाए! की वैंत क lagi मुपफे की एक विया नहीनए तो एक तो आतुम मुफफे हैं! ensionils का ट Gleichना! कि उते हैं! प्रुबास वंआ नहाँ वदो को बिंट्या वैंच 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 कर दो थाह. वहाइख कर वर कास्ताइ। तरली हमेप् सत्राइवभ हो गैता। कर दो कर दो हुआ है झाल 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 ह मैं हुए से दील में हुए सु लित्व ह mal हुँ, हुँ, हुँ हुँ, हुँ, हुँ सुर्ण विशाल, तुम्हारे दूसरे पक्ष को जान लेने के बाद, यह कमेटी इस नतीजे पहुची है, कि तुम्हारी उम्र कायत को कम करके सर्फ चार साल कर दिया जाए अगर अगर कुछ काम करना ही है तो फिर हलात ऐसे बनाई है कि फिर मेरे जैसा दिजाल यहां – पैठकर आप लोगों को शरमन्दा ना करें नहीं arm ते मेरी सजा कम करने को एन यस मेरी सजा कम करेंगे को और फ्राइब आ है झाल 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 झाल